आज का जो विषय है वो है कर्म विपाक संहिता। लेकिन इसको इसको शुरू करने से पहले मैं एक बार सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, एक बार गुरु नाम और उसके बाद एक बार गायत्री नाम, उसके बाद शुरू करते हैं। ओम ओम श्री गुरुभ्यो नमः। ओम श्री परम गुरुभ्यो नमः। ओम श्री परापरम गुरुभ्यो नमः। ओम श्री परमेष्ठी गुरुभ्यो नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्वः धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। जय श्री गणेशाय नमः।
हाँ हाँ, टाइप है।
जो जो लोग अभी हैं लाइव पे, आप लोगों को थोड़ा बहुत भी कुंडली, ग्रहों के बारे में नॉलेज है, नक्षत्रों के बारे में नॉलेज है क्या? कितनों को है, कितनों को नहीं है? जिनको है प्लीज बताइए अनम्यूट करके। यस, मुकेश जी कह रहे यस, ठीक है, नक्षत्रों के बारे में भी नॉलेज है। आप लोगों ने कभी ये सुना है कि पास्ट लाइफ कर्मा या पास्ट लाइफ कर्मों को हम किस तरह से जान सकते हैं? नॉर्मली पराशर ज्योतिष में जो बेसिक ये होता है कि उसमें हम जानते हैं कि ये जो बारह राशियां होती हैं उसमें ये जो नौ ग्रह होते हैं और उनका जो जो स्थान होता है, उनकी युतियां होती हैं नक्षत्र वाइज, उसको हम डिफाइन करते हैं। लेकिन क्यों वो नक्षत्र, जिस नक्षत्र में वो प्लैनेट है वो क्या रिजल्ट देगा, वो क्यों उस पर्टिकुलर नक्षत्र में आपको मिला हुआ है, कुंडली में उस व्यक्ति को पर्टिकुलर उस नक्षत्र में कोई प्लैनेट क्यों मिला हुआ है, ये बताता है कर्म विपाक संहिता। कर्म विपाक संहिता बेसिकली ये वो विद्या है जहां पर आपके पूर्व जन्म के कर्मों को डिकोड किया जाता है। ठीक है, ठीक है। तो डिकोड करने से क्या मिलता है कि हम उस प्लैनेट से संबंधित या उस नक्षत्र से संबंधित कोई भी कर्म जैसा हमने पिछले जन्म में किया, पिछले से पिछले जन्म में किया, उसको समझ पाए और उसका उपाय निकाल के उसका निवारण कर सके।
हाँ हाँ।
अगर अच्छे कर्म किए हैं तो अच्छे फल मिलेंगे, अगर बुरे कर्म किए तो बुरे फल मिलेंगे। तो कर्म विपाक संहिता का सबसे मूल उद्देश्य ये होता है कि ये नक्षत्रों के चार पदों के बारे में बताते हैं। नक्षत्रों में चार पद होते हैं और हर एक पद क्यों आपको मिला है, चाहे वो लगन हो, चंद्र
सन सैटरडे ये कौन सा सैटरडे ये?
लगन हो, चंद्रमा हो। रमेश ओझा जी जरा म्यूट कर लीजिए।
लग्न हो, चंद्र हो या कोई भी प्लैनेट हो, उस कंडीशन में कर्म विपाक संहिता यहाँ पर आपको एक जगह पे ये हेल्प करता है कि पर्टिकुलर लग्न आपको क्यों मिला हुआ है, पर्टिकुलर लग्न के साथ साथ आपको कुंडली के जो ग्रह है वो क्यों मिले हुए हैं। अच्छा, यहाँ पर जो जो है प्लीज आप लोग अपना अपना कैमरा ऑन कर लीजिए, नहीं तो बिल्कुल ब्लैंक ही लग रहा है। कुछ लोग हैं।
नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार,
सर अभी स्टार्ट हुआ है सर?
अभी जस्ट स्टार्ट ही हुआ है। हाँ जी हाँ जी। रमेश सुधा जी, जयंती जी, मुकेश जी, तिशी, मोहन जी, कविशा, सबने ऑन किया हुआ है। ठीक है, कैमरा ऑन करके रखिए प्लीज, कम से कम पता तो चले, नहीं तो ऐसा लगता है ब्लैंक है। रितिका अग्रवाल, नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार सर।
तो कर्म विपाक संहिता का मूल सिद्धांत यह है कि आपके पूर्व जन्म में कितने पूर्व जन्म के कर्म आपके पड़े हुए हैं, जिसको जिसका ड्यू रह गया और उसको हम सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं। ठीक है, वैसे हमारी कुंडली से हमें सिर्फ चार जन्मों का पता चलता है, पिछले चार जन्मों का। अगर आपकी कुंडली में कोई प्लैनेट किसी भी नक्षत्र के प्रथम चरण में है तो इसका मतलब इस जन्म के ठीक पिछले जन्म में आपने जो कर्म किया है उसमें उस प्लैनेट का इन्वॉल्वमेंट था, ठीक है, या उस प्लैनेट से रिलेटेड आपने पिछले जन्म में कर्म किया है। अगर यही नक्षत्र का दूसरा पद हो तो इसका मतलब इसके पिछले के पिछले जन्म में उस प्लैनेट से संबंधित कर्म आपका ड्यू रह गया। ठीक इसी तरह से अगर तीसरा पद आ रहा है तो उसके फिर प्रीवियस टू प्रीवियस, और चौथे पद में सबसे लास्ट, चौथा मतलब इसके पिछले चौथे जन्म में आपने क्या कर्म किए हैं उसका रिजल्ट वो प्लैनेट देगा। ठीक है, अब यहाँ पर कई जगह पे हमारे शास्त्रों में, वेदों में उल्लेख है कि चार जन्म क्या सौ दो सौ जन्म के भी कुछ कुछ कर्म ऐसे ड्यू रहते हैं जिसको हमें भोगना पड़ता है। वो कंप्लीटली डिपेंड करता है कि आप कितने पुण्य करते हैं और कितने पाप कर्म करते हैं, उसका लेखा जोखा उसके ऊपर। तो कर्म विपाक संहिता आपके इन चार पदों के बारे में बहुत अच्छे से बताते हैं और इन चार पदों का आपको हिसाब किताब देना पड़ता है अकॉर्डिंग टू आपके दशा अंतर्दशा के हिसाब से।
अब यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से कर्म विपाक संहिता पहला जो उसमें बताते हैं पहले चैप्टर में कि जो प्लैनेट नक्षत्र के किसी भी नक्षत्र के प्रथम चरण में आता है वो प्लैनेट से संबंधित चीजें जो है आपको ब्राह्मण यानी ब्रह्म ब्राह्मण के जैसा उसका रिजल्ट मिलेगा। कोई प्लैनेट सपोज बृहस्पति अगर किसी भी नक्षत्र के प्रथम चरण में है तो उसका बृहस्पति के साथ कनेक्शन बहुत अच्छा होगा, उसके अंदर बृहस्पति के बहुत अच्छे गुण होंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि बृहस्पति और शुक्र ये दो प्लैनेट जो है ब्राह्मण में आते हैं, ब्राह्मण प्लैनेट में। उसी तरह दूसरे पद में अगर कोई प्लैनेट रहता है किसी भी नक्षत्र के तो वो बन जाता है क्षत्रिय, यानी उसके अंदर राजसिक गुण ज्यादा होगा। ब्राह्मणों के अंदर सात्विक और क्षत्रियों के अंदर थोड़ा राजसिक थोड़ा सात्विक, क्योंकि वो भी मिक्स होते हैं, क्योंकि उनको भी ये दो मेन तीन गुण होते हैं, लेकिन इन तीन गुणों के ये चार पदों में हम डिवाइड करते हैं। तो क्षत्रियों को थोड़ा सा सात्विक और थोड़ा सा राजसिक मिलता है। इसी तरह से तीसरे चरण में अगर कोई प्लैनेट आ रहा है या कोई दूसरा, जैसे आपका लग्न आ गया, चंद्र आ गया, तो वो वैश्यों वाले गुण होंगे, मतलब पर्टिकुलर वो प्लैनेट व्यक्ति को वैश्यों जैसा रिजल्ट देगा, यानी बिजनेस माइंडेड, ये पूरी तरह से राजसिक हो गए। और उसी तरह से चौथे चरण में जो प्लैनेट है नक्षत्र के, वो शूद्र आ गए, पूरी तरह से तमस, तामसिक, ठीक है, तामसिक रिजल्ट देंगे, यानी कि उससे रिलेटेड जो भी काम आएगा उस काम को आपको बहुत हार्डवर्क के साथ करना है, क्योंकि वही प्लैनेट लास्ट बचा हुआ है जिसका कर्म आपको इस जीवन में निपटाना ही है किसी भी हालत में, ठीक है। तो चौथे चरण का जो भी प्लैनेट होगा उससे रिलेटेड काम आपको करना है, मतलब वो मैंडेटरी हो जाता है, ठीक है। तो आप लोग देखिए, आप लोगों की कुंडली में सबसे पहले यहाँ पर जिन जिन लोगों की कुंडली है उन सबकी सबका जो लगन है वो किस नक्षत्र के किस चरण में है, ठीक है, किस नक्षत्र के किस चरण में। अब आप समझ लीजिए किसी का दूसरे नक्षत्र दूसरे चरण में है किसी भी नक्षत्र के, तो उसको कैसा काम करना पड़ेगा, उसको काम करना, उसको उसके अंदर राजसिक गुण यानी कि राजा महाराजाओं वाले शान और शौकत से रहना, अपना पराक्रम दिखा के रहना, सीना ऊंचा करके चलना, ठीक है, ये एटीट्यूड उसके अंदर आपको दिखेंगे, या आप खुद अपने अंदर आप देख सकते हैं, वो एटीट्यूड आपको दिखेगा,
सर मेरा Uttarashada का चौथा चरण है सर, सूर्य का Uttarashada वाला।
ठीक है। देखिए तो आप कितने विनम्र चुपचाप काम करने वाले इंसान हैं, है ना। <laughs> आप ना तो सीना तान के चलते हैं, ना तो किसी को घमंड दिखाते हैं, बस काम मिल गया हमने बस हाथ जोड़ के चुपचाप काम कर लिया शांतिपूर्वक।
है ना। तो कर्म के हिसाब से यस, ये पर्टिकुलर पहचान होती है आपकी।
ये पहचान होती है हमारी।
तो लगन से पता चल गया कि आपको आपका जो शरीर मिला हुआ है उस शरीर का धर्म ही वही है। अगर आपको अभी पकड़ के पकड़ के ले जाके बोलो चल मार्शल आर्ट सीखते हैं, तो आपसे हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। <laughs> लेकिन जो राजसिक गुण वाला, मतलब दूसरे चरण वाला जो होगा, उसके अंदर बड़ा होगा। अभी उसको बोलो जो भी करने के लिए, उसके पास बहुत एनर्जी होगी, फिजिकल एनर्जी बहुत हाई होगी, ठीक है। तो कर्म विपाक संहिता मेनली जो है, हमारे भगवान शिव जी ने माँ पार्वती को एक एक पद के बारे में एक एक स्टोरी सुनाया हुआ है। और हम जो पढ़ेंगे, क्योंकि कर्म विपाक संहिता सच में अगर मैं बोलूं, अगर इसको पढ़ना है तो एक साल का वक्त लगता है, बहुत भयंकर सब्जेक्ट है ये। अगर इसमें गोता लगाना है तो एक साल का आपको कोर्स करना पड़ेगा। इस चीज को हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बिल्कुल शॉर्ट में बताएंगे। एक एक दिन में दो दो नक्षत्र को कवर करेंगे। इसमें सिर्फ स्टोरी बताई जाएगी, ठीक है, कि पर्टिकुलर इस नक्षत्र के इस चरण में भगवान शिव ने माँ पार्वती को क्या स्टोरी बोली है, और उस स्टोरी का जो निचोड़, यानी कि अगर कोई गलत है तो उस गलत का क्या निवारण है, उपाय क्या निकलेगा, ठीक है, उसको हम अभी मॉडर्न टाइम के कॉन्टेक्स्ट में उसको देखेंगे। इसमें तो देखिए बहुत सुंदर स्टोरी बना के लिखा हुआ है। अब स्टोरी के हिसाब से अगर आप पढ़ने चल जाएं तो सीधा सीधा मीनिंग निकालेंगे तो आएगा नहीं, क्योंकि कुछ कुछ जगहों पे लिखा हुआ है कि ब्राह्मण की हत्या कर दी तो इस जन्म में उस व्यक्ति को ब्राह्मण एक मनुष्य के समान, ठीक है, आपको सोना, मतलब कि करीब सत्तर किलो सोना दान देने के लिए। अब आज के डेट में तो ये पॉसिबल नहीं है, सत्तर किलो सोना कहाँ से आप दान दे पाओ। तो हमारे लिए क्या पॉसिबल होता है कि हाँ, ब्राह्मण को उसके खाने पीने का सामान या उसके निर्वाह करने का जो भी वस्तु है उसको हम दे सकते हैं, ठीक है। इसी चीज को हम मेनली कर्म विपाक संहिता में समझेंगे, ठीक है। अब जैसे तृतीय अध्याय में भगवान शिव कहते हैं कि जिसका जन्म Ashwini नक्षत्र के प्रथम पद में हुआ हो, ठीक है। शुरू करते हैं Ashwini से ही। आज एक नक्षत्र को मैं अच्छे तरह से आप लोगों को बताऊंगा, उसके पीछे स्टोरी क्या है वो बताऊंगा।
सर एक क्वेश्चन है, अगर मैं पूछूं तो।
हाँ जी, हाँ जी।
क्या ये कोर्स में हम क्या नक्षत्रों के बारे के साथ साथ पदों, नक्षत्र और पदों दोनों के बारे में सीखेंगे कि Swati नक्षत्र क्या है, ये नक्षत्र क्या है?
नहीं, नक्षत्र का मैडम एक अलग कोर्स है हमारे पास, ठीक है, जिसमें नक्षत्रों के बारे में बता रहे हैं।
मतलब ये सिर्फ पदों पद के
इसमें हम पद बताएंगे और उपाय बताएंगे, मेनली मेनली उपाय बताएंगे कि इस पद में पड़ा रहने पर क्या उपाय है। अगर इसको हम ज्यादा पढ़ने की विस्तार में पढ़ना चाहेंगे तो बहुत बड़ा कोर्स बन जाएगा, क्योंकि ये
मतलब हम किसी भी नक्षत्र का कोई, मतलब नक्षत्र कोई भी हो, पद हम सीखेंगे।
यस, ठीक है, पद के बारे में पढ़ेंगे। वैसे तो मैं नक्षत्र के बारे में ऐसे छोटा मोटा मोटा बताता जाऊंगा, लेकिन जो मेरा मेरा मैंने यहाँ पर नक्षत्र पढ़ाया हुआ है, कोर्स है, रिकॉर्डिंग पढ़ा हुआ है, तो वो आप खरीद सकते हैं।
जी सर।
उसमें पूरा अच्छे से डिटेल में नक्षत्रों के बारे में बताया हुआ है। तो अगर साइमल्टेनियसली दोनों को करते हैं, नक्षत्र को समझते हैं और साथ में पदों को भी समझते हैं, तो और भी इसमें आ, मतलब फर्क नजर आ जाएगा। मतलब प्रिडिक्शन में बहुत मजा आता है, एक एक्यूरेसी बहुत आती है। ठीक है, और सबसे जरूरी बात यह है कर्म विपाक संहिता, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि लाल किताब जो है वो उपायों की किताब है, ठीक है, उसी तरह कर्म विपाक संहिता समझ लो एक तरह से उपायों की ही किताब है, जो नक्षत्र बेस्ड है, पर्टिकुलर नक्षत्र के ऊपर बेस करके ये बुक लिखी गई है।
जी sir, thank you.
Hmm welcome. Shiv ji कहते हैं कि हे देवी, संसार में जिस जितने भी प्रश्न होते हैं उन्होंने उनमें मैं मनुष्यों को मेष आदि राशियों के क्रम में प्रायश्चित सहित कहूंगा, ध्यानपूर्वक सुनना। सोने के लोभ में, ये पहला है, पहला नक्षत्र है Ashwini नक्षत्र और उसका पहला चरण। तो Ashwini नक्षत्र के पहले चरण में कोई भी लगन आए या ग्रह आए तो वो नवांश में जाता है, मेष लगन में ही उसका वो वाला प्लेनेट रहेगा Ashwini नक्षत्र के प्रथम चरण, क्योंकि नवांश जो होता है वो हमारे नक्षत्रों का ही एक रूप होता है, उसका सबसे छोटा वाला पार्ट की एग्जैक्टली वो क्या किस तरह का रिजल्ट देगा और प्लेनेट का बलाबल क्या होता है। तो <clears throat> उसकी स्टोरी क्या है वो सुनिएगा। सोने के लोभ में लोभ से पुत्र सहित ब्राह्मण की हत्या करने करके अपनी पत्नी सहित स्वर्ण का भोग किया, इस पाप के कारण उसे पुत्र नहीं हुआ। यानी कि मेष राशि में Ashwini नक्षत्र के प्रथम चरण में अगर किसी प्लैनेट का प्लैनेट आता है या सपोज किसी का लगन ही आ जाता है, तो उस व्यक्ति ने अपने पास्ट लाइफ में, पूर्व जन्म में किसी ब्राह्मण की हत्या की थी, किस वजह से? सोने के लोभ। अब उस टाइम पे अब हमें तो नहीं पता उसका पिछला जन्म कैसा रहेगा था, सॉरी, तो इतना तो आइडिया आ गया कि उसने किसी सज्जन व्यक्ति को मारा था। ब्राह्मण का मतलब आज के डेट में आप देखेंगे ब्राह्मण सिर्फ जनेऊधारी नहीं होना चाहिए, ब्राह्मण को ब्राह्मण वाले कृत्य भी करने चाहिए, काम भी करने चाहिए, तभी उसको ब्राह्मण कहेंगे। तो किसी सज्जन व्यक्ति जो ब्राह्मण तुल्य ज्ञान रखने वाला था, उसको सोने के लोभ में या संपत्ति के लोभ में उसने उसको मारा, जिस वजह से ऐसे लोगों, ऐसे इंसान के इसमें इस जन्म में पुत्र होने की संभावना को ये खत्म कर देता है।
ठीक है। हे देवी, इससे प्रायश्चित के लिए गायत्री मंत्र और महामृत्युंजय मंत्र का पांच लाख जाप करें और यह पाप से मुक्त हो सकता है। यानी कि ब्राह्मणों की हत्या करने की वजह से उसको जो पाप लगा है उसका निवारण किससे होगा? मृत्युंजय मंत्र और गायत्री मंत्र से। ठीक है, स्ट्रेट कट। या हम ज्यादा गहराई में नहीं जाएंगे, क्योंकि ज्यादा गहराई में जाएंगे तो ब्रेन बहुत ज्यादा हौच-पौच होगा, क्योंकि नक्षत्रों का ज्ञान हो तो ज्यादा इफेक्टिव होता है समझाना। तो यहाँ पर सीधा सीधा कहते हैं कि अगर उस व्यक्ति के द्वारा हत्या की गई है तो हत्या का निवारण एक ही है कि आपको गायत्री मंत्र का जाप करना पड़ेगा, क्योंकि गायत्री मंत्र अकेला एक ऐसा मंत्र है जिसके अंदर आपके पाप के कर्मों की पूरा नाश करने की क्षमता होती है, खत्म। व्यक्ति अगर सवा लाख गायत्री सिद्ध कर लेता है तो कहते हैं कि उस व्यक्ति के जीवन में उसकी वाक ये वाक सिद्धि आ जाती है, वो जो भी बोलता है वो सच होता है। ठीक है, उसके सारे जितने भी पाप कर्म है वो नष्ट हो जाते हैं और पुण्य आते हैं उसके बाद। क्योंकि इसने यहाँ पर दिखाया कि ब्राह्मण की हत्या की गई है, इस वजह से इस जन्म में उसको पुत्र संतान नहीं हो रहे। पुत्र पुत्र संतान लिखा है, यानी कि इनको संतान ही नहीं हो रहे। कुछ नक्षत्रों में लिखा गया है कि कन्या संतानें होती हैं, पुत्र संतान नहीं होते। और अगर लिखा हुआ है कि पुत्र संतान नहीं होते, यानी इनको बच्चा ही नहीं होता, संतान ही उत्पत्ति में समस्या है। तो ऐसे कृत्य को करने, इससे बचने के लिए पांच लाख गायत्री मंत्र और मृत्युंजय मंत्र का जाप करें। चालीस तोले प्राण सॉरी चालीस तोले प्रमाण से अधिक सोने की पुत्र सहित ब्राह्मण की मूर्ति बनाकर विधि पूर्वक उसका पूजन करना चाहिए। बताओ, आज के डेट में संभव नहीं है ये। एक इंसान के बराबर साथ में उसके बच्चे के साथ भी कह रहे हैं कि एक सोने की मूर्ति बनाई है और उसको उसकी पूजा करें। तो इसको हम मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में क्या समझेंगे? इसमें मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में ये समझेंगे, किसी भी ब्राह्मण को जो आज के डेट में ब्राह्मण कृत्य करता है, वेदों का अध्ययन करता है, पूजा पाठ करता है, ठीक है, उसका दिनचर्या, उसके स्वभाव में आपको ब्राह्मणत्व दिखता है, तो उसकी सेवा करना है। इसके बाद कहते हैं, इसके बाद चतुष्कोण कुंड बनाकर स्वस्थ चित्त से आगे लिखे गए मंत्रों द्वारा मूर्ति का पूजन करें। मंत्र बहुत सारे हैं, इतना मंत्र हमें पढ़ के फायदा नहीं है। पूजन करने की जो विधि होती है, उस नॉर्मल जो कर्म कांड की पूजा होती है, उस तरह से कहा जा रहा है कि आप पूजन करें। इसके अलावा सबसे आसान तरीका हम लोग जो हम लोग मानते हैं आज के डेट में, भगवान श्री कृष्ण या कोई भी विष्णु अवतार जो हमारे इस पूरे संसार को चलाते हैं, ठीक है। अब हर कोई ब्राह्मण को ढूंढकर उनसे उनको बुलाकर उनके सेवा करना अवेलेबल भी नहीं है। तो सबसे आसान तरीका उसका बैठता है कि आप सिंपल सत्यनारायण की पूजा घर में करवाएं। और वहां पर किस जो भी ब्राह्मण आए पूजा करने के लिए उनको दान दक्षिणा उनकी प्रॉपर जिन जो जो देनी जरूरत है वो हम दें। और सत्यनारायण की पूजा करवा करवाने से होता यह है कि आपके जीवन का जो दिनचर्या है, जहां जहां प्रॉब्लम्स है, रुकावट है, वो धीरे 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 सॉल्व होता जाता है। तो यहाँ पर हमें ब्राह्मण नहीं मिला, इसलिए हम ईश्वर को स्थापित करके उसकी पूजा कर रहे हैं। और जो भी ब्राह्मण आए, जो भी पूजा करे, वो जैसे भी पूजा करे, कभी भी किसी भी ब्राह्मण के विरुद्ध कोई बात नहीं बोलना चाहिए। भले उससे कोई गलती हो रही हो पूजा में, कभी अगर इधर उधर हो भी जा रहा हो, तो उनके लिए अगर हम गलत कटु शब्द इस्तेमाल करते हैं या फिर उनकी निंदा करते हैं तो उसका ही बहुत बड़ा पाप लगता है। तो यहाँ पर कहते हैं भगवान कि आप जो है भगवान की पूजा करिए और यहाँ पर जो सोने की मूर्ति बनाकर उसकी पूजा करके ब्रह्मा विष्णु महेश जो हमारा नॉर्मल हम लोग पूजा करते हैं उस तरह से पूजा करके उसकी प्राण प्रतिष्ठा करके जो भी उसमें नॉर्मल जो पूजा विधि हम करते हैं आज के डेट में वो जरूर करवाएं। इसके बाद आता है, इस प्रकार प्रार्थना करके पूर्व जन्म में मेरे द्वारा जो अपराध हुए हैं उन्हें आप क्षमा करें और विधिवत सब पूजन करके तिल जौ चावल आदि वस्तुओं के दशांश घी में हवन करके दशांश से तर्पण तथा मार्जन करना चाहिए। तर्पण मार्जन का एक बहुत इंपॉर्टेंट हमारे हिंदू धर्म में बहुत इंपॉर्टेंट इसका रोल है। तर्पण करना इतना जरूरी होता है कि आप तर्पण सिर्फ ऐसा नहीं कि आप अपने पूर्वजों की संतुष्टि के लिए कर रहे हैं। तर्पण का मतलब यह होता है आपके खुद के कितने जन्म हुए हैं, उस समय जो आपने शरीर त्यागा था उसका निवारण भी इसमें हो जाता है। इसके बाद फिर कहते हैं, फिर दस दस रंग वाली गौओं का दान करें और स्वर्ण से मढ़े हुए सिंगों वाले वस्त्र के युक्त एक बैल को भी दान करना चाहिए। अब आज के डेट में कौन बैल दान देता है? देते हैं लोग, लेकिन स्वर्ण लगाकर बिल्कुल उतना तो नहीं कर पाते। गौदान करते हैं लोग। गौदान आज के डेट में पॉसिबल है तो आप गौदान कर सकते हैं। अगर गौदान पॉसिबल नहीं है किसी के, मतलब उतना हर किसी का सामर्थ्य नहीं होता है, तो सिंपल गौशाला जाइए, गौशाला में जो वहां पर ट्रस्ट है उनको पैसा डाल सकते हैं या चारा खरीद के खुद दे सकते हैं, कुछ भी ऐसा जो गायों की सेवा हो। इसके बाद कहते हैं, इसके बाद विधि पूर्वक ब्राह्मणों को भोजन कराकर दक्षिणा में उन्हें स्वर्ण दान देना चाहिए। स्वर्ण दान पॉसिबल नहीं है, इसलिए हम पीला वस्त्र या पीला अनाज देते हैं। इतना इतना स्वर्ण दान हम लोग नहीं दे सकते, बट साउथ इंडिया में कुछ जगह पर है, आ, मैंने कर्नाटक में ही देखा था, बैंगलोर में आ, बैंगलोर से थोड़ा आउट ऑफ स्कर्ट एरिया में, वहां पर देखा था कि जो तर्पण के वक्त जब हमारा वो चलता है भूत चतुर्दशी, हम जब श्राद्ध करते हैं, श्राद्ध के बाद जब ब्राह्मणों को दान दिया जाता है, उनकी एक बहुत अच्छी व्यवस्था मुझे बहुत अच्छी लगी है। इतनी अच्छी व्यवस्था कि सारे ब्राह्मण बैठे हुए हैं, उनके लिए भोजन बनाना सब कुछ रेडी में, मतलब कि ऐसा है समझ लीजिए कि आपको सिर्फ जाकर वहां पैसा देना है, वहां सब कुछ रेडी है। वहां काम करने वाला व्यक्ति बैठा हुआ है, वहां खाना बनाने वाला बैठा हुआ है, ब्राह्मणों को क्या क्या दान देना है उसका सारा पैकेज बना हुआ है। मतलब ये आज के डेट में सबके लिए टाइम सेव करने के लिए, क्योंकि आज के डेट में आप बताइए जितने भी मैक्सिमम आज के डेट में लोग कॉर्पोरेट में या प्राइवेट जॉब में बिजी हैं, समय नहीं है, या अपने प्रोफेशनल वर्क में बिजी है, समय नहीं है, समय की बहुत कमी है। तो एक बहुत सुंदर सा आयोजन किया हुआ है उन्होंने, उनका एक संस्थान है, तो वहां पर जाके सिर्फ आपको वो अमाउंट बताते हैं कि ये अमाउंट है, इसमें सब कुछ हो जाएगा, आप जाइए अमाउंट दीजिए और अपना दान, जिस तरह से पूरा प्रोसेस वहां पर बैठे रहेंगे ब्राह्मण, बताएंगे आपको इनको इनको ऐसे ऐसे दान देना है, खाना खिलाना, आप बैठ कर उनकी सेवा करके जो पूरा प्रोसेस है वो करके आ सकते हैं। इस तरह
कहाँ सर? बैंगलोर में कहाँ है सर आप?
बैंगलोर में
Srirangapatna.
yes right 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 नाम याद नहीं रहता, बहुत टफ है नाम, लंबा, Srirangapatna, yes near to river.
Okay, it's near river. Okay sir.
ठीक है, तो आप लोग अगर रेगुलर वाइज कोई भी दान, इसलिए कहा जाता है आज के डेट में ना, सर्व सबसे आसान तरीका क्या होता है, अमावस पूर्णिमा संक्रांति, अमावस पूर्णिमा संक्रांति में आप कुछ ना कुछ दान देते रहिए। जिसके माँ बाप जीवित हैं उनको काला तिल नहीं देना चाहिए, आप सफेद तिल का दान, तिल का दान देना बहुत जरूरी होता है, सफेद तिल का दान करना है। अगर माँ बाप जीवित नहीं है तो आप काला तिल सफेद तिल दोनों दे सकते हैं। तो सबसे आसान तरीका होता है अमावस पूर्णिमा संक्रांति, इन तीनों में कुछ ना कुछ डोनेशन ब्राह्मणों को देते रहना चाहिए। इससे क्या होता है, कम से कम आपके लिए पॉसिबल तो नहीं है कि आप हर बार देखें कि मेरा ग्रह गोचर कब बदल रहा है, महादशा कब आ रही है, उस हिसाब से मैं मैं उपाय करके कि महादशा में इस ये वाला प्लेनेट मेरी कुंडली में इस नक्षत्र के इतने चरण में बैठा हुआ है, उसमें जो उपाय बता, ये सब करना बड़ा पॉसिबल नहीं होता। ठीक है, बट आप अगर एस्ट्रोलॉजी के प्रोफेशन में हैं तो ये बताना बड़ा इजी होता है। कर्म विपाक अगर आप जानते हैं, कर्म विपाक को प्रैक्टिस करते हैं रेगुलर, क्योंकि कर्म विपाक में भी अगर ये एक सौ आठ चरणों को हम याद रखना हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, हम इसको बार बार देख के, किताबों से ढूंढ के निकाल के, पर्टिकुलर वो पॉइंट निकाल के उसको फिर सिंप्लीफाई करके हम लोगों को उपाय दे सकते हैं। ठीक है, मेनली इस पूरे कोर्स में हम यही समझेंगे कि किस तरह से इजी टू इजी उपाय को हम दे सकते हैं जो इस बुक में जो लिखा हुआ है उसका सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म हो सके। ठीक है, इसके बाद कहते हैं कि हे महादेवी, अंत में उस सुसज्जित पुत्र सहित ब्राह्मण की प्रतिमा को उक्त विधि विधान वाले आचार्य को प्रदान कर दें। इस प्रकार का कृत्य करने वाले व्यक्ति का वंश अवश्य ही चलता है। और हे देवी, उस व्यक्ति को अपने जीवन पर्यंत एकादशी व्रत और रविवार को पड़ने वाली सप्तमी का व्रत तथा सत्य भाषण का नियम रखना चाहिए। ठीक है, अब सप्तमी रविवार पड़ने वाला अगर कोई बहुत हमारे अच्छे ब्राह्मण हो, वो लोग पंचांग देख के बता दें, लेकिन एकादशी करना इजी है सबके लिए, सबको पता है, आपको नेट में मिल जाएगा पंचांग की एकादशी किस किस डेट में। तो आप लोग एकादशी करेंगे तो उससे भी निवारण होता रहेगा, क्योंकि एकादशी एक अपने आप में ऐसी तिथि होती है जिसमें जब आप व्रत रखते हैं तो वो क्या करता है कि आपके जो, जैसे हमारे होते हैं, हमारे तीन कर्म होते हैं, कायिक, वाचिक और मानसिक। ठीक है, तो ये तीनों कर्म के हिसाब से हम कुछ ना कुछ हमारे से होता ही है, गड़बड़ होता ही है, कुछ ना कुछ गड़बड़ होता है। किसी को देखा, अरे उसने ऐसा कर दिया तो ईर्ष्या हुआ, तो ये मानसिक बन गया। जाने अनजाने में किसी को मार दिया तो वो कायिक बन गया, ठीक है। या किसी का अपमान कर दिया, किसी के बारे में निंदा कर दी तो वो वाचिक बन गया। होता है, हर कोई होता है, क्योंकि हम लोग सब जितने भी है सांसारिक हैं, तो सांसारिक लोगों का ऐसा दिन हो नहीं सकता कि बिल्कुल पुण्य से भरा हो, कुछ ना कुछ आज आ ही जाएगा। तो उसके निवारण के लिए इतना सब कुछ करने के बाद भी लास्ट में कहते हैं कि एकादशी व्रत पालन करो, ताकि जो तुमने पूर्व का जन्म का जो भी गलत किया था उसका निवारण करने के बाद दोबारा तुमसे गलतियां ना हो। एकादशी आती रहेगी तो आप फिल्टर होते रहेंगे। जो पंद्रह दिन में, हर पंद्रह दिन में एकादशी आएगी तो आप फिल्टरेशन आपका चलता रहेगा। जो पंद्रह दिन में किया एकादशी किया तो फिल्टर से उसका जो है प्रभाव जो है कम से कम, न्यूट्रल से न्यूट्रल होता जाएगा। ठीक है, इस तरह से कहते हैं कि विधि वाला पुरुष निश्चय ही अपने पूर्व जन्मकृत पापों का नाश कर देता है। अब यहाँ पर लॉजिक क्या है, क्यों इतना नियम, इतना पालन क्यों कहा कहा जा रहा है, क्यों? इसका सबसे बड़ा रीजन यह है कि आज का जो सिनेरियो है हम सभी का, बहुत टाइम हेक्टिक है, हमारे पास पॉसिबल नहीं होता है कि हम हर काम को हर चीज से टाइमली कर पाए। बट कर्म विपाक ऐसी चीज है जो आपको ऐसा प्रोसेस बता रही है जिसको सिंप्लीफाई करके हम अपने लाइफ में रेगुलर यूज करते रहें तो एक एक चीज का निवारण कर पाएंगे और सटीकता से कर पाएंगे, आगे भी हमारी गलतियां नहीं होंगी। या जयंती जी बताइए।
हाँ, सॉरी टू इंटरप्ट, वो डोनेशन बात कर रहे थे ना, वो अमावस्या पूर्णिमा, वो क्या नहीं देना है, वो तिल, अ, तिल नहीं देना है ना, वो ब्लैक तिल।
हाँ, ब्लैक तिल, हम्म,
हाँ, और दूसरा क्या अ, दे सकते हैं ब्राह्मण के लिए?
व्हाइट तिल, व्हाइट तिल दे सकते
और जी, और दूसरा भी बोले थे ना, व्हाइट तिल और और कुछ बोले थे।
हैं, और पीला अनाज, मतलब anything which is yellow,
hmm. Okay, yellow fruits भी दे सकते हैं, अ, कपड़े।
yellow fruits भी दे सकते हैं, कपड़े दे सकते हैं, दाल दे सकते हैं,
ओके जी, thank you.
मूंग की दाल और चने की दाल जो हम दे सकते हैं ब्राह्मण।
ओके.
हाँ
Okay ji, thank you.
जी, या बिजल, बिजल जी बताइए, कैमरा ऑन कर लीजिए Bijal ji, B I J L,
Yeah.
hmm please.
Can you hear me?
Yes yes absolutely.
Yeah, I have two questions. One, uh, आपने बोला ब्लैक तिल ब्राह्मण को नहीं दे सकते हैं।
अगर माँ बाप जीवित है तो,
ओ, मैंने दे दिया है इसलिए मैं पूछ रही हूँ एक एक टाइम पे।
पापा है जीवित,
हाँ हाँ जीवित है, बट मैंने दिया था कुछ और, मतलब ब्लैक तिल is for ancestor also ना।
एंसेस्टर्स ऑल्सो, लेकिन आपके आपके जो इमीडिएट एंसेस्टर आपके फादर मदर होते हैं, वो जीवित है।
अच्छा, बट ठीक है, मतलब मुझे ध्यान में नहीं है मैंने मम्मी से करवाया था या मैंने कर, किया था, बट दिया था और कहाँ से।
मम्मी पापा के नहीं, मम्मी पापा के मम्मी पापा नहीं है तो वो दे सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है।
हाँ हाँ, वैसे ही करके दिया था। मतलब पर ब्राह्मण को दिया था और वही सोच के कि black til is for ancestor, hence I donated on Saturday.
हाँ, आपको नहीं देना है, कोई बात नहीं, गलती अब अब पता चल गया, अब मत देना, बस और क्या।
हाँ, न- अभी से नहीं दूँ ना, मतलब क्योंकि मेरे लिए immediate one is considered.
नहीं नहीं, बस
Okay, और दूसरा आपने जो वो शांति का एक रखा था ना अभी, सिंग सॉन्ग रखा था चैंटिंग वाला,
इससे पहले हाँ हाँ,
इनिशियली। हाँ हाँ हाँ, वो मुझे एक बार अगर बता सकते हो कि कौन सा था।
वो तो इंस्टीट्यूट से पूछना पड़ेगा मुझे, वो शायद वो है देवी स्तोत्रम है कुछ, बहुत बहुत Full एनर्जेटिक।
<laughs> It was very good, that's why I was asking. हाँ हाँ, it was very good. Yeah yeah yeah.
Hmm,
If you can share the name on chat box.
yes yes.
Yeah.
Pramila ji बताइए।
सर एक तो वो यही क्वेश्चन है कि क्यों नहीं देना चाहिए, and the second question is जो आप चीजें बोल रहे हैं, येलो चीजें देनी है, येलो कपड़ा देना है, तो क्या अपने चार्ट में वो प्लैनेट की पोजीशन देखकर करना चाहिए या ब्लाइंडली कर सकते हैं?
नहीं, यहाँ पर हम जो पढ़ रहे हैं ना, ये पढ़ रहे हैं कर्म विपाक संहिता। कर्म विपाक संहिता मतलब वो प्लैनेट पर्टिकुलर इस नक्षत्र में बैठा है जो Ashwini का प्रथम पद है, तभी ये सब काम करना है। हम हम इस इस पूरे कोर्स में यही पढ़ाएंगे कि कौन से नक्षत्र में कौन सा प्लैनेट कितने पद में बैठा हुआ है, उस उसके लिए क्या निवारण है।
हाँ।
ओके। और ये जो ब्लैक तिल, अभी जैसे संक्रांत भी आती है तो सारे लोग ब्लैक व्हाइट का डोनेट करते हैं, तो इसके पीछे का लॉजिक भी बता दीजिए तो अवेयरनेस आ जाए।
ठीक है। हाँ, ये पीछे का लॉजिक ये है कि ब्लैक तिल is for जो हमारे मरे हुए पूर्वज है, जो इस, इस जिसका शरीर इस पृथ्वी में नहीं है, ठीक है।
सर नमस्ते।
एंड नमस्ते नमस्ते।
हम्म,
और व्हाइट तिल is for देवताज, ठीक है।
हाँ सर।
तो ब्लैक तिल जब आप दे रहे हैं ना, तो उनको दे रहे हैं क्योंकि उसको देखो क्या होता है कि white til is for Rahu and black til is for Ketu, ठीक है, ग्रहों के हिसाब से देखें।
हाँ।
लेकिन हम एंसेस्ट्रियल जो लोग मर जाते हैं उनको देते हैं मेनली, जो हम दान पुण्य कर रहे हैं किसी को, तो कहीं ना कहीं उनको वो चीज जाता है। तो जब आप ब्लैक दे रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आपके इमीडिएट जो पूर्वज है वो नहीं है। अगर फादर है तो हम ब्लैक नहीं दे सकते फादर स्पेशली, क्योंकि हमारा देश जो है वो पुरुष प्रधान है और हमारा गोत्र जो है वो पुरुषों के गोत्र से ही चलता है, ठीक है। तो इसलिए फादर अगर जीवित है, पापा जीवित है, तो फिर आपको ब्लैक तिल नहीं देना, ओनली व्हाइट तिल का दान कीजिए।
ओके। तो जैसे आप कह रहे हैं कि व्हाइट is for देवतास, तो जब हम वो व्हाइट का डोनेट करते हैं, हाँ, तो व्हाइट का डोनेट करते हैं तो वो उन तक पहुंचता है ऐसे?
ब्लैक is for पितरस, हाँ, Yes yes.
Okay, ठीक है। पर डोनेशन हम तब करते हैं जब हमें वो चीज निकालनी रहती है तब ना वहां से।
हाँ, जब कुंडली में देखो बेसिक कॉन्सेप्ट ये है कि जब कुंडली में ग्रह खराब है या मतलब मैलेफिक प्लेनेट है और वो ओवरली हाईली चार्ज्ड है, तो उस एनर्जी को रिलीज करने के लिए हम दान करते हैं। लेकिन ये जो हम दान करते हैं, जो तर्पण वगैरह जो करते हैं, ये हम तर्पण हम पर्टिकुलरली प्लानिटरी नहीं होता, ये हमारे एंसेस्ट्रियल होता है, हमारे पूर्वज जिस जिस गोत्र को हम फॉलो करते हुए आ रहे हैं उस गोत्र के लिए हम दान करते हैं, अपने एंसेस्टर्स को देते हैं। उसमें कनेक्शन क्या होता है, अगर आप रेगुलर एंसेस्ट्रियल हम दान करते हैं ना, तो हमारा राहु केतु अच्छा रहता है। ये अच्छा रहने का अर्थ होता है कि जितना भी मटेरियलिस्टिक लाइफ में हम जो भी करते हैं, इसका डायरेक्ट कनेक्शन राहु और केतु से होता है, क्योंकि राहु जो आपको मटेरियल देता है और केतु जो आपका मटेरियल लेके चला जाता है।
ओके।
इसीलिए मेनली हम राहु केतु को ही तुष्ट करते हैं हर एक संक्रांति में जो हम दान करते हैं। राहु केतु अगर तुष्ट है तो आपका एक महीने का वो समझ लो कि वो इंस्टॉलमेंट है एक महीने का, हर एक संक्रांति में अगर हम कर सके तो। नॉर्मली मकर संक्रांति में ज्यादा लोग करते हैं।
तो सर, हम्म, अगर मदर मदर जिंदा है फादर नहीं है तो ब्लैक कर सकते हैं, ऐसा कुछ रहता है मदर फादर के लिए?
हाँ, ऐसे मदर मदर का हम लोग क्या कहते हैं, विवाह के बाद अगर लड़कियों के, स्पेशल लड़कियों के मामले में, विवाह के बाद अगर मदर जीवित हैं तो क्योंकि हमें श्राद्ध दोनों का ही करना होता है, अपने ससुराल का भी उधर भी, तो ब्लैक तिल दान दे सकते हैं। फादर नहीं रहे तो ब्लैक तिल दे सकते हैं। मेनली फादर का ही हम लोग फॉलो करते हैं। ठीक है, और कोई सवाल?
Hello, sir.
हाँ,
Uh, here we have to take uh, Dasha Bhukti, running Dasha Bhukti or a Lagna related.
no no everything. Dasha Bhukti is very important. Without Dasha Bhukti this uh, particular remedy would not work. जब भी Yes, running दशा भुक्ति जब चलने चल रही है, जब आपको पता नहीं है, but you are facing so much of difficulties, तो दशा भुक्ति में जो चल रहा है and that particular planet is sitting in some nakshatra position of pada, then do this uh, this kind of you know remedies.
Running Dasha Bhukti. Pada, uh, pas, uh, oh. Not in the, not, not in transit, it is
अच्छा, I have one more question.
एक minute.
in from horoscope.
Yes, transit is a different thing, but particularly dasha is important because whenever you are doing the remedy, whenever the dasha is, whatever the dasha is going on, that's only effects.
Okay. Right. Okay.
Hmm. Yeah, Vijay.
अच्छा, I have one more question. अगर जैसे अमास रहता है और वो कैसे पितृ के एंसेस्टर के लिए कुछ कर सकते हो ना अमास and all that without even looking at kundli and patrika and all.
Hmm. Hmm.
But the point is, मतलब अगर जैसे हम पानी चढ़ा रहे लॉर्ड सन को इन the morning, उसमें हम ब्लैक तिल ऐड करके करें तो that is fine, और any day even we do it considering.
Hmm. Hmm. नहीं, वो अगर वो अगर राहु केतु खराब है किसी का, बहुत मतलब खराब रिजल्ट दे रहा है, तो कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मना करते हैं, फादर जीवित रहने से मना किया जाता है।
हाँ
हमारे मेरे गुरुजी ने या मेरे जितने भी, मैं, मैं ब्राह्मण हूँ तो मेरे जनेऊधारी जितने गुरुजी हैं मेरे, जिन्होंने मुझे गायत्री मंत्र का वो दिया, दीक्षा दी है, उन्होंने ये स्पेशली बात कही है कि फादर रहते हुए तिल का कोई ब्लैक तिल नहीं यूज करना है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ। अच्छा, तो अगर मैंने अगर ऐसे ऑलरेडी कर दिया है तो अभी उसको नलीफाइड करना है तो कैसे करना है? क्योंकि मैं ये सोच के कर रही थी कि चलो राहु केतु भी मतलब जो भी है, इवन ग्रह भी ठीक होंगे, क्योंकि मेरा सन राहु के साथ है इन the birth Patrika and virgo ascendant.
हम्म हम्म
और दूसरा उससे क्या होता है कि मतलब वो एंसेस्टर को जाता है, तो I thought considering that.
हम्म
तो अभी अगर इसको नलीफाइड करना है, अगर मैंने ऑलरेडी बहुत बार कर लिया है, तो what do I do?
hmm कुछ नहीं, आप बस केतु का मंत्र जाप कर लीजिए एक सौ आठ बार।
Okay, ठीक।
ठीक है, भगवान शिव को अर्पित कीजिए, नॉर्मल जल देकर भगवान शिव, क्योंकि अल्टीमेटली जो है ना, हमारे ज्योतिष के जो अल्टीमेट गुरु है, जिसको हम लोग कहते हैं परमेष्ठी गुरु, वो शिव है, क्योंकि वहीं से सब कुछ निकल के आता है।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है।
तो बस शिव के सामने आराधना, हाथ जोड़कर नमस्कार करके क्षमा याचना करके कि मेरे से अगर कोई गलती हो तो उसके लिए क्षमा करे, और जो भी आ, मतलब प्रायश्चित है उसको आप अपनी तरफ से देख कर उसको क्लियर कर लें, क्षमा प्रार्थना बस।
और अ, मतलब ये एक सौ आठ केतु आप बोल रहे हो, वो आप कोई भी दिन कभी भी कर सकते हैं?
ट्यूसडेज
ट्यूसडे ओनली। ठीक है। और ये जो मैंने ऑलरेडी कर दिया है अभी से, मतलब जब तक पापा जिंदा है ब्लैक तिल कहाँ पे भी मुझे यूज नहीं करना है।
नहीं करना। हाँ, इन्होंने पूछा है, नीरज जी ने ही पूछा है, सर ब्लैक तिल शिवलिंग पर चढ़ाने से भी कोई प्रॉब्लम होगी?
तो वो हम्म।
देखिए नॉर्मली मैंने कईयों कईयों को देखा है कि अगर कहते हैं केतु खराब है तो आप सबसे पहले ब्लैक तिल शिव जी के ऊपर <clears throat> जल में ब्लैक तिल डाल के आप दीजिए, लेकिन एक्चुअली नहीं देना चाहिए। अगर केतु खराब है तो जो इमीडिएट एंसेस्टर आपके जीवित है, अगर फादर जीवित हैं तो फादर की सेवा करो, वो अपने आप ठीक होगा।
हम्म, हाँ। हम्म।
आप नहीं कर पाए जिनकी सेवा, उसके लिए आप तिल दान दे रहे हैं। जब जो जीवित है उसका सेवा करो ना भाई, वो तो हो गया ना, निपट गया, आप तो कार्मिक कर ले रहे हो, तो उपाय करने की क्या जरूरत
ओके। बट हम लोग एंसेस्टर का सोच, मतलब मैं तो जो भी कर रही हूँ एंसेस्टर का, जो मर गए हैं पापा के मम्मी पापा और वो सब, तीन पीढ़ी तक तो हम कर ही सकते हैं ना।
नहीं कर सकते हैं आप तीन पीढ़ी तक, आप क्या दस पीढ़ी तक कीजिए, अगर आपके आपके पास सबका नाम पता है तो आप दस पीढ़ी तक कीजिए।
इवन वो लोग नहीं कर रहे, मम्मी डैडी नहीं कर रहे।
लेकिन
नहीं नहीं, नाम नहीं भी पता है तो मैं तो ऐसे सोच के कर लेती हूँ कि भाई उनको जाए या उनको।
हाँ, बस ठीक है, उसी हिसाब से ही चलना।
और उनसे करवाऊं तो अभी से आप बोल रहे हो मैं तो नहीं करूंगी, बट मम्मी डैडी से करवा सकते ब्लैक?
हाँ, उनसे करवाइए, वो उनके सारे जीवित हैं तो उनसे करवाइए, जरूर करवाइए।
नहीं, उनके मर गए हैं सब दोनों के पेरेंट्स, मम्मी के भी पापा के भी, तो वो लोग तो कर ही सकते हैं।
अच्छा, दोनों के ही मर गए हैं तो फिर ब्लैक तिल यूज कर सकते हैं। हाँ हाँ, कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते
हाँ। ठीक। और वो सन को डॉ मतलब सन को जब भी पानी चढ़ाते तो उसमें वो लोग डाल सकते हैं ना?
हैं। वो लोग डाल सकते हैं, आपको नहीं डालना है।
करेक्ट। अमावस्या हो या समथिंग लाइक that. ठीक।
हम्म।
इसका कोई टाइमिंग होता है, जैसे मॉर्निंग में इतने बजे ही करना है या इवनिंग में?
देखो, प्रथम पहर कहा जाता है, अगर ये टाइमिंग के हिसाब से कहा जाए तो आठ बजे से पहले जो भी करना कर लेना,
हम्म हम्म हम्म।
आठ से पहले।
आठ से पहले। ठीक।
और साइंस कहता है कि आठ आठ साढ़े आठ के बाद का जो सन रेज होता है वो एक्स्ट्रा अल्ट्रावायलेट रेज के साथ आता है, तो वो बॉडी के लिए अच्छा नहीं होता।
वो नहीं, अच्छा नहीं था। और दूसरा वो पीपल के झाड़ पे भी जब जब चढ़ा रहे तो उसका भी कोई टाइम डे होता है, क्योंकि बाकी के
हाँ, पीपल का झाड़ का सैटरडे।
ओनली सैटरडे, और उसका कोई टाइमिंग है till five P M six P M?
अगर कुछ इमीडिएट रिजल्ट चाहिए तो उसका एक बहुत फॉर्मूला होता है, ट्वेंटी वन डेज का होता है, ट्वेंटी वन डेज रेगुलर करना होता है। और अगर आप चाहते कि नहीं मेरा लाइफ बिल्कुल शांति से कटे, मतलब एक्चुअली नॉर्मली पीपल का वृक्ष स्पेशली शनि के निवारण के लिए होता है। हालांकि पीपल का वृक्ष का जो देवता है वो बृहस्पति है, ऑक्सीजन देने वाला प्लानेट, जो पेड़ होता है वो, ठीक है।
हाँ। हम्म। ओके।
तो सीधा सीधा आप कह रहे हैं यहाँ पर शनि जो है आपके कर्मों की वजह से शनि आपको दुख पहुंचा रहा है या आपको नुकसान पहुंचा रहा है। तो सबसे पहले शनि की पीड़ा कहाँ से शुरू होती है?
हम्म
मानसिक और शारीरिक।
हम्म
मानसिक, पैसा फंस गया, किसी के किसी घर में कोई बहुत बीमार है उसको लेकर आप टेंशन में है, पैसे खत्म हो जा रहे हैं, ठीक है।
हम्म हम्म।
उसका धीरे धीरे वही टेंशन जो है बीमारी लाता है।
बराबर है।
तो जैसे आप वृक्षों को, ये नारद पुराण में लिखा हुआ है कि जैसे ही शनि की दशा स्टार्ट हो, छोटी हो या बड़ी दशा, तो आप वृक्षों को पानी देना शुरू करें। पीपल का वृक्ष और बरगद का वृक्ष इसलिए कहा जाता है कि ये दोनों बहुत मात्रा में ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है।
हम्म।
बाकी बाकी इतने नहीं करते, लेकिन फिर भी आप उनके अलावा भी बाकी किसी दूसरे भी पेड़ पौधे पे आप पानी देना देने से शनि के रिलेटेड संबंधित समस्याएं दूर होती हैं।
इसके लिए कोई टाइम स्लॉट होता है कि up to five P M जब तक सनसेट ना हो तब तक, और समथिंग लाइक that, जैसे पाँच छह बजे के बाद तो।
पानी पीपल के वृक्ष का, पीपल के वृक्ष के ऊपर पानी सुबह के टाइम पे देना है, और पीपल के वृक्ष के नीचे दिया जलाते हैं वो संध्या मतलब शाम को देना हो।
हम्म, हाँ ठीक।
दो जी शा, शांति जी पूछिए।
सर नमस्ते। सर वो पानी, वो तिल का पानी डालेंगे ना अमावस्या के, वो काम पर डालना नहीं था, धरती पर डालना है तो वो तिल उग जाता।
नमस्ते। आप पीपल के वृक्ष के जड़ में डाल सकते हैं अमावस्या में, ठीक है, या फिर सिंपल आप जो सूर्य देव को है उनको ऐसे अर्पित कर सकते हैं पानी में डाल।
हाँ। अच्छा अच्छा। ऐसे ऐसे धरती में डाल सकते।
हाँ, ऐसे नॉर्मल मिट्टी में गिरे तो अच्छा है। अगर नहीं है, टेरेस है, आप फ्लैट में रहते हैं, तो जो वो टब होता है ना, मतलब जिसमें पेड़ पौधे लगाते हैं हम लोग, टब में वो पानी गिरा देना।
अच्छा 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 अच्छा। वो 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 पेड़ वो तिल वो उठ जाएगा तो वो फायदा पौधा ऐसा आ जाए।
हाँ, तो पौधा आ जाएगा तो उसको निकाल के बाहर कर देना, तिल घर तिल में नहीं करते, हाँ बाहर।
हाँ, वो परवाना। हाँ अच्छा, वो डाउट है सर, thank you.
हाँ ठीक है,
क्या करता हूँ, एक बर्तन में रखकर ऐसे डालता था, फिर वो बर्तन को ऐसे रख देता।
वो भी चलेगा, वो भी चलेगा। अगर पात्र में एक कोई पात्र में आप डालते हैं और उस पात्र को फिर ले जाकर कहीं पे मिट्टी में ही डालना है, बाहर, हाँ बाहर की मिट्टी में, घर की मिट्टी में नहीं।
हाँ, रखना पड़ता। अच्छा अच्छा, वही मैं पूछ रहा था। ठीक है सर।
हाँ, अब है Ashwini नक्षत्र के द्वितीय पद में क्या उसकी स्टोरी है, उसको देख लेते हैं। शिव जी बोलते हैं, हे देवी, अब पुनर्जन्म के कर्म फल से Ashwini नक्षत्र के द्वितीय चरण में उत्पन्न व्यक्ति द्वारा किए जाने वाले प्रायश्चितों को कहता हूं। अयोध्यापुरी से चार कोस दूरी पर पूर्व दिशा में सरयू के तट पर एक वर्णशंकर क्षत्रिय निवास करता था। अब क्या हुआ, ये दूसरा चरण है। जो मैंने शुरू में क्या बोला था, प्रथम चरण ब्राह्मण होता है, दूसरा चरण क्षत्रिय होता है, तीसरा वैश्य, चौथा शूद्र। तो यहां पर क्या बोला, वर्णशंकर क्षत्रिय निवास करता था, यानी कि दूसरे पद में, Ashwini नक्षत्र के दूसरे पद में जो भी प्लैनेट आए, लग्न आए, तो वो प्लैनेट या लग्न व्यक्ति को क्षत्रियों वाला गुण देगा। ठीक है, स्पेशली जब उस प्लैनेट की दशा शुरू होगी भुक्ति, उस समय पे उसके अंदर क्षत्रियों वाले गुण जागृत होंगे।
उसका नाम श्वेत वर्मा था तथा वह पत्नी और पुत्र से युक्त था। एक बार उसका मामा अपने पुत्र के साथ यहाँ आया। वह करोड़ों रुपए का सोना लेकर उसके पास आया था, जिससे उसने अत्यंत आदर सत्कार के साथ अपने घर में आश्रय दिया था। अब देखो इसके क्या दिखा रहा है, मामा जी के साथ संबंध। तो कहीं ना कहीं इस जन्म, मतलब पूर्व जन्म में पर्टिकुलर उस प्लैनेट या नक्षत्र वाला व्यक्ति जो है पूर्व जन्म में मामा जी के साथ कहीं ना कहीं रिलेशन होगा, मतलब मातृपक्ष से। उसकी पत्नी अत्यंत रूपवान, गुणों से युक्त और यौवनवत यौवनवती थी। अपने उसके मामा ने भी एक मास अपनी बहन के घर में निवास किया। अपने पुत्र सहित प्रतिदिनों प्रतिदिन अनेकों प्रकार का मांस खाते एक महीने व्यतीत हो गया। एक दिन उसने श्वेत वर्मा के घर में रात को सोते हुए अपने मामा और उसके पुत्र की हत्या कर दी। लो, इसका सबसे बड़ा कुकर्म जो हो गया वो अपने ही मामा और पुत्र की, उसके उनके पुत्र की हत्या। क्यों? क्यों उनके पास करोड़ों रुपए और सोना था। सोने और धन संपत्ति के लोभ में उसने अपने सगे मामा को मार दिया। उनके मृत शवों को दोनों पति पत्नी ने मिलकर वहीं भूमि में दबाकर गुरुघात के समान, अर्थात गुरु के वध तुल्य, उसके धन को हड़प लिया। इन दो ये फिर दोनों पति पत्नी मिलकर प्रतिदिन उस धन को व्यय करते हुए आनंद पूर्वक समय व्यतीत करने लगे। कुछ दिन के बाद उस क्षत्रिय की मृत्यु हो गई। फिर कुछ समय पश्चात उसकी स्त्री ने भी एक घने वन में जाकर अपने शरीर का त्याग कर दिया। मरने के उपरांत यम की आज्ञा से यमदूतों ने उन्हें घोर कर्म के नरक में डालकर, सॉरी घोर कर्दम नामक नरक में डालकर और अनेक प्रकार के कष्ट दिए। उन दोनों ने एक युग तक नरक जत, नरक में वास किया और वहां के दुखों को भोगा। नरक से निकलते ही उन्हें गधे की योनि मिली, उसके बाद गिरगिट की योनि फिर मिली, उसके बाद मनुष्य की योनि मिली। अब योनियों का देखो, गिरगिट और गधा क्यों आया? गधा is basically डम, ठीक है, और गिरगिट is basically क्या, रंग बदलने वाला। पूर्व जन्म में उन्होंने पुत्र सहित मामा का वध किया था, इसलिए उस पाप का फल इस वंश इसका वंश नाश हो गया। उसकी पत्नी पूर्व जन्म में भी रोगी थी और पूर्व जन्म के संस्कार से उसका विवाह उसके साथ पुनः हो गया।
आ, उसमें खांसी, दमा और विष विषम ज्वर से वह सर्वदा पीड़ित रहता था। उस अब उसका प्रायश्चित मैं तुमसे कहता हूं सुनो। मतलब इतनी घात करने के बाद, मृत्यु करने के बाद उसको, उसकी पत्नी को खांसी, दमा, मतलब दोनों ही बीमार रहते थे। जो लोग कहीं ना कहीं बीमारी से ग्रस्त होते हैं, यानी स्पेशली जब भी Ashwini नक्षत्र के दूसरे चरण में जन्म लेने वाला व्यक्ति अगर असेंडेंट होगा Ashwini के दूसरे चरण में, तो वो व्यक्ति खांसी, जुकाम, ज्वर, मतलब हमेशा उसके अंदर ना सीजनल बीमारी होगी, हमेशा वो सीजन बदलती वो बीमार पड़ा रहेगा। तो इसका निवारण क्या बताते हैं, वह प्रतिदिन प्रत्येक प्रयत्न पूर्वक हरिवंश पुराण के पाठ का श्रवण करे तथा भू भक्ति पूर्वक दस गायों का दान ब्राह्मण को करे। दस गायें अगर पॉसिबल नहीं होता, जो मैंने शॉर्टकट बताया कि गायों की सेवा आज के डेट में कर सकते हैं, लेकिन हरिवंश पुराण का पाठ जरूर सुने। Ashwini चरण के दूसरे चरण का सबसे बड़ा बड़ा निवारण है हरिवंश पुराण का पाठ। आप यूट्यूब में जाएंगे वहां पर अवेलेबल है हरिवंश पुराण, वो भी कान में हेडफोन लगा के। मैं अभी मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में कह रहा हूँ क्योंकि हर कोई हरिवंश पुराण खरीद नहीं सकता, ठीक है, खरीद के खरीद तो ले, ठीक है, घर में रख देगा, लेकिन पढ़ नहीं पाएगा, इतना टाइम नहीं है। सबसे आसान है ऐसा लो, हेडफोन लगाओ कान में और सुन लो, क्योंकि वहां पर यूट्यूब में ना मीनिंग के साथ बताया हुआ है, बहुत सुंदर स्टोरी दिया हुआ है हरिवंश पुराण का। और पंद्रह पल स्वर्ण धातु की मूर्ति बनाकर पूजन करें तथा स्वस्थ होकर वर्तुलाकार कुंड में हवन करें। देखो हवन का एक बहुत बड़ा महत्व है, क्योंकि हर बार कहते हैं ना, यहाँ पर हर बार लिखा हुआ है हवन करते रहना चाहिए, हर एक व्यक्ति को हवन करना चाहिए। इसके मुख्य तीन कारण है। हमारे पास पंच महाभूत है, पांच उंगलियां हैं इस पृथ्वी में, ये पांच तत्व है, ठीक है। इन पांच तत्वों को किस तरह से हम बैलेंस कर सकते हैं, इसको मैं बस अभी सबको बहुत इजीली समझा देता हूँ। इजी है, आप लोग सबको ही कर सकते हैं। ये थ्रू मेडिटेशन भी हो सकता है, अगर आपको उसको फील करना है तो अपने हाथ में लेकर भी हो सकता है। जैसे पृथ्वी तत्व, ठीक है, पृथ्वी तत्व का निवारण क्या है? नॉर्मली हमारे पास जो पांच तत्व हैं तो हमें पांचों तत्वों से स्नान करना चाहिए। सबसे आसान तो हम क्या करते हैं, जल स्नान, ठीक है, जल स्नान रोज करते हैं, वो हो जाता है, ठीक है। दूसरा आता है पृथ्वी स्नान। पृथ्वी तत्व से स्नान कैसे करें, तो एक स्पेशल आज के डेट में, आज के डेट में नहीं, बहुत पुराना ही है ये, मड मड बात कहते हैं ना, मिट्टी लगाते हैं पूरे बदन में, मड बात। तो मिट्टी आप सिंपली ना, कोई भी मिट्टी जहां आप रहते हैं वहां आसपास की कोई भी मिट्टी थोड़ी साफ सुथरी होनी चाहिए, बशर्ते वो केमिकल और पेस्टिसाइड डाला हुआ नहीं होना चाहिए। घने जंगल अगर आसपास कहीं भी प्राकृतिक जगह है, ग्रीनरी एरिया है, वहां पर कोई केमिकल यूज नहीं होता, तो वहां की मिट्टी ले आकर घर में थोड़ा सा उसको हल्का सा, जिसको कहते हैं ना, छालनी से छाल कर, ताकि पूरा मतलब बिल्कुल पाउडर की तरह है, उसका आप सिंपल मड बना के अपने बॉडी में लगा के फिर स्नान कर लीजिए। बहुत अच्छा मड बात होता है। इसी तरह से हम करते हैं अग्नि स्नान। अग्नि स्नान कैसे होता है? हवन से होता है। जब हम हवन में अग्नि में आहुति डालते हैं, उस आहुति से जो अग्नि का तेज निकलता है उससे हमारा अग्नि स्नान होता है। ठीक है। वैसे सर्दियों में अभी जो नॉर्थ इंडिया से जितने लोग हैं, सर्दियों में हम आग बाहर खड़े होकर आग लगाते हैं, वो भी एक प्रकार का अग्नि स्नान ही होता है। कई लोग देखना लकड़ियां डाल के बैठ जाते हैं एकदम आग तापते हुए, ठीक है, वो अग्नि एक बहुत ही अच्छा अग्नि स्नान है। या दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर जो बीच के किनारे रहते हैं वो धूप में कुछ देर तक बैठे, या पहाड़ों में रहते हैं देर तक बैठ सकते हैं। दिल्ली का पोल्यूशन इतना है, वहां धूप में, वो धूप में बैठना मतलब स्किन डिजीज हो जाएगा। <laughs> ठीक है, तो मैं सबको नहीं बोलूंगा कि धूप में बैठो। अगर आप आउटर में रहते हैं, मतलब गांव में रहते हैं जहां बहुत ग्रीनरी है, तो वहां पर आप सुबह की धूप जो सुबह सात से लेकर साढ़े आठ बजे के बीच की होती है और शाम को चार से लेकर पांच के बीच की जो धूप होता है, वो भी एक तरह का अग्नि स्नान हो जाता है। ठीक है। इसी तरह से वायु स्नान होता है। वायु स्नान कहाँ पे हो सकता है? वैसी जगह पर जहां पे पोल्यूशन कम हो और हवाएं बहुत स्मूथ चल रही हो। हमेशा हवाएं चलती रहती हैं, जैसे समंदर के किनारे पहाड़ों में हमेशा हवाएं चलती हैं, वहां पर कभी हवा रुकती नहीं है। तो ये हो गया वायु स्नान। ठीक है, अग्नि, जल, पृथ्वी, वायु, चार, वायु चार हो गए। और पांचवा आता है आकाश तत्व। आकाश तत्व का स्नान कैसे हो सकता है? आकाश तत्व का स्नान सिंपल है, उसके लिए आपको मेडिटेशन में बैठना होता है और अपने ब्रेन को खाली करना होता है। ये जो मगज है ना, इसमें जितनी बातें चलती रहती हैं दुनियादारी, इसको खाली करना होता है। और सीधा सीधा जब आप मेडिटेशन में बैठे, आज के डेट में यूट्यूब में या पूरे इंटरनेट में बहुत सारे ऐसे वीडियो हैं जिसमें ब्रह्मांड को दिखाते हैं, आकाश गंगाएं होती हैं। ठीक है, तो आप या तो उसको देख लें, एक इमेजिनेशन कर लें, कुछ भी कर लें, या कान में हेडफोन लगाएं, एक म्यूजिक लगा लें जो ब्रह्मांड से रिलेटेड हो, वैसा म्यूजिक लगाकर आप अपने आप को फील करें कि you are in the vacuum, आप जो है ब्रह्मांड में, खुले ब्रह्मांड में। ये एक बहुत अच्छा मेडिटेशन होता है। इससे भी जो है ये आकाश तत्व का स्नान हो जाता है। अगर आप नॉर्मल मेडिटेशन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो नॉर्मली ये पांच तरह के हम स्नान अगर करते रहते हैं रेगुलर वाइज, तो हमारा पंच तत्व हमेशा बैलेंस रहता है।
सिर्फ ये नहीं कि आपका शरीर बैलेंस हुआ, आप देखना आप ये अगर रेगुलर कर सको ना तो आपके लाइफ में भी बहुत बैलेंस हो जाएगा। बहुत सारे प्रॉब्लम जिसके लिए हम बाहर निवारण ढूंढते रहते हैं वो ऐसे ही ठीक हो रहा है, ऐसे ही यूं ही। जिन लोगों को पैसों से रिलेटेड समस्याएं हैं, मनी प्रॉब्लम, वो लोग रेगुलर मड बात कीजिए और अग्नि अग्निस्नान कीजिए। अग्निस्नान, धूप में रहना और मिट्टी लगाना। शरीर में हम मिट्टी लगाना भूल चुके हैं, ठीक है। बचपन में जब तक हम खेलते थे, आजकल तो बच्चों की तो वो भी जगह नहीं है, हमारे टाइम में तो बहुत जगह थी, तो मिट्टी हमारे बदन में हमेशा लगी रहती थी। तो जितना मिट्टी लगे रहेगा आप उतने पृथ्वी के निकट होंगे, आपके फाइनेंशियल स्टेटस मतलब फाइनेंशियल प्रॉब्लम धीरे धीरे क्लियर होता जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है।
Sir, Multani mitti we can apply, sir?
Yes absolutely, absolutely, उसको यूज कीजिए।
अच्छा,
मुल्तानी मिट्टी is also मिट्टी।
हाँ, वही मैं पूछना था।
<clears throat> इसके बाद कहते हैं इसमें फिर से आगे इसमें प्रतिमा पूजन है। इसमें कहा गया है प्रतिमा पूजन के लिए सात स्थानों का अश्वशाला, गौशाला, राजद्वार, प्रतिष्ठा किए किए हुए तालाब और मिट्टी तथा हाथी के स्थान की मिट्टी, नंदी संगम की मिट्टी को लेकर सोलह अंगुल प्रमाण चतुष्कोण बेदी बनाकर उस पर गंध पुष्पादि से अलंकृत प्रतिमा स्थापित करके निम्नलिखित मंत्रों से पूजा करके फिर शंख चक्र गदा के धारण करने वाले, हे पृथ्वी को धारण करने वाले, फिर से वही बात आती है जहां पर मैं हमेशा कहता हूं कि सबसे आसान है कि आप सत्यनारायण भगवान विष्णु की पूजा करें, उससे जो है बहुत हद तक आपके लाइफ की बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। <clears throat> इसके बाद है उपयुक्त पूजन करने के बाद प्रतिमा को आचार्य ब्राह्मण को दे दें और स्वर्ण दक्षिणा भी दें। स्वर्ण दक्षिणा हर बात में लिखा हुआ है, तो स्वर्ण दक्षिणा तो पॉसिबल नहीं होता, हमें हमेशा मूल्य देना होता है। ब्राह्मण को मूल्य देने से क्यों, मैं देखिए एक चीज मैं बताता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। हम ब्राह्मण को देते हैं ना, अगर ब्राह्मण सही है, जो रेगुलर पूजा पाठ करते हैं, जो रेगुलर अग्निहोत्र करते हैं, दान भी उन्हीं को देना चाहिए जहां पर वो दान फलित होगा। सपोज कुछ लोगों का कहना यह है कि गरीबों को खिलाता हूं, क्या जरूरत है ब्राह्मण को देने की। अरे भैया, दान का मतलब पता क्या होता है? दान का मतलब होता है कि आपके द्वारा जितने भी कुकर्म किए गए हैं, गलत कर्म किए गए हैं, उसका भागी बना रहे हैं आप। अब जिस बेचारे गरीब को आप दे रहे हैं उसको तो पता नहीं है कि आप क्या दे रहे हैं, वो तो आपकी चीजें लेता है और वो और गरीब होता जाता है।
ठीक है, वो अग्निहोत्र नहीं करता, वो पूजा पाठ नहीं करता, वो ऐसे ही रहता है बेचारा गरीब पड़ा हुआ, बस उसका पेट चलना चाहिए। इसलिए उसकी मानसिकता में बदलाव नहीं आता, वो बेचारा और भी गरीब होता जाता है। तो दान उचित पात्र को देना चाहिए, उन ब्राह्मणों को देना चाहिए जो रेगुलर पूजा पाठ करते हैं, नित्य पूजा, गायत्री जाप और दूसरा अग्निहोत्र। ठीक है, अग्नि में हवन करें। छोटा हवन भी है आज के डेट में, हवन करने का बहुत शॉर्टकट नियम यह है कि आप घर में एक हवन कुंड मेटल का आता है, तांबे का हवन कुंड अच्छा होता है, लोहे का हवन कुंड कभी ना लाएं या टीन का हवन कुंड कभी ना लाएं, तांबा या कांसा, ब्रास का या कॉपर का लाइए। उसमें गोबर का जो उपला होता है वो रखिए, उसमें दो चार घास फूस या नारियल का जो वो होता है ना, नारियल का क्या बोलते हैं, नारियल का बाल कहते हैं ना उसको, जटा, नारियल वाला जो जटा होता है उसको रखिए, उसमें थोड़ा सा आग, कपूर लगा के आग लगाइए। और हवन सामग्री का एक पैकेट ही आता है, ठीक है, जिसमें सब कुछ होता है, उसको लेके आइए, उसको एक इसमें प्लास्टिक के डब्बे में डाल कर रखिए और जब भी तीन आहुतियां जरूर दे दे भगवान को, तीन छोटा सा अग्नि वहां पर जलाएं, तीन आहुतियां देकर उसके बाद छोड़ दें, बस इतना ही करना है, ज्यादा अग्नि ज्यादा प्रज्वलित नहीं करना, थोड़ा सा। तो आप अगर रोज नित्य अग्निहोत्र करते हैं तो उससे भी आपका निवारण हो जाता है। स्पेशली स्टक मनी, जिसका पैसा फंसा हुआ है, अगर नित्य दिन वह हवन करना चालू कर दे, उसका पैसा रिलीज हो जाता है अपने आप, पैसा उसके बाद वापस आ जाता है। ऐसा अगर संभव नहीं है आप लोगों के पास, तो कम से कम जब कभी भी आपके घर के आसपास किसी भी मंदिर में कभी भी कोई अनुष्ठान हो, यज्ञ हो रहा हो, तो उसमें अवश्य एक बार ना एक बार जरूर जाइए, पार्टिसिपेट कीजिए। हो सके तो अग्नि में दृष्टि डाल के आइए। अग्नि जो जो यज्ञ हो रहा है वहां पर यज्ञ को सिर्फ देख के आने से भी बहुत सारा पुण्य मिलता है। इसके बाद पुनः उसे वेद व्यास स्वरूप आचार्य ब्राह्मण की प्रदक्षिणा करे और अपनी स्त्री के साथ माघ मास में प्रगाढ़ तीर्थ में जाकर स्नान करे। इस प्रकार नियम पूर्वक पूजा कर पूजन करने से अवश्य ही संतान उत्पन्न होगी और जिनकी संतान होकर मर जाती है अथवा जिन्हें संतान नहीं होता उन्हें संतान का सुख मिले और रोग रोगी से मुक्त हो जाए। जिनको केवल कन्या ही होती है उन्हें कन्या ना हो। ये थोड़ा सा अटपटा है, कन्या ना हो, आज के डेट में ऐसा कुछ नहीं होता।
कन्या को लेकर <laughs> जो कुछ चीजें ऐसे लिखेगी कन्या कन्या कन्या, तो है कुछ जगहों पे दिक्कतें हो गई है, बट आज के डेट में मुझे नहीं लगता कि कन्याओं के अलावा कुछ आगे बढ़ ही नहीं पाएगा भाई, ये तो बड़ा नॉर्मल सी बात है, ठीक है। तो मेनली जो है सेकंड अध्याय में ये कहते हैं कि आपने अगर किसी की कुंडली में Ashwini नक्षत्र के दूसरे चरण में ग्रह आ जाता है, लग्न आ जाता है, तो वो व्यक्ति पर्टिकुलर उस ग्रह की भुक्ति में, उस ग्रह की दशा में उसको बीमारियां घेरना चालू करेंगी। जैसे बीमारियां घेरना चालू करेंगे उसके लिए फिर हवन यज्ञ करना जरूरी हो जाएगा, करना ही चाहिए। और ब्राह्मणों को दान इसलिए देना चाहिए कि ब्राह्मण जो है आपके कर्म का जो भागी, आप मतलब आप जो दान दे रहे हैं, ब्राह्मण उसका अग्निहोत्र कर रहा है, यानी वह अग्नि में स्वाहा कर रहा है। इसलिए एकमात्र वही ब्राह्मण इस चीज को हजम कर पाएंगे जो अग्निहोत्र करते हैं। जो ब्राह्मण अग्निहोत्र नहीं करते हैं और अगर उसने दान ले लिया तो वो और दरिद्र होता जाएगा, और दरिद्र होता जाएगा। हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मैंने देखा हुआ है। जो अग्निहोत्र नहीं करते, सिर्फ नॉर्मल पूजा करके चले जाते हैं या गायत्री मंत्र का जाप नहीं करते, मैंने कईयों को देखा है, अरे ये, अरे उसका घर है, अरे ये तो ब्राह्मण है, लेकिन ये ब्राह्मण तो ब्राह्मण वाला कार्य नहीं करते, कोई काम ही नहीं करते। वहां दा, दान दे के आ जाए, भले वो दान फलित ही नहीं होगा, वो जो लेगा बेचारा और गरीब हो जाएगा। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। अभी जो मैंने, इन्होंने जयंती जी ने नहीं, किन किसने बताया था अभी, आ, पुष्पा जी ने ना, बैंगलोर वाला,
हाँ, yes sir.
हाँ, तो वहां पर जितने ब्राह्मण थे वो रेगुलर अनुष्ठान करते हैं, regular every month, Purnima, Amavasya and Sankranti they do have to do, मतलब वो उनका नियम है, ठीक है। रेगुलर अग्निहोत्र वो है, एक है ग्रुप अग्निहोत्र होता है और एक अपना अलग से कर सकता है। तो वहां पर जितने भी स्कॉलर्स हैं जो पढ़ते हैं उनके लिए तो रोज का काम है गायत्री, संध्या और अग्निहोत्र करना। इसलिए वो आयोजन वहां पे जो किया जाता है हर एक व्यक्ति के लिए जो संभव है वो जब जाए पैसे दे और जो भी अपना कृत्य कर्म है वो कर दे, वहां सब कुछ रेडी मिलता है, भागने दौड़ने की जरूरत नहीं पड़ती। बहुत अच्छा लगा मुझे। Even all of the Brahmans जो वहां पर काम करते हैं they are well educated, उनका अपना अपना जॉब होता है, अपना अपना काम होता है, उसके बाद भी ये करते हैं पर्टिकुलर। <clears throat>
अ, सर आपने बताया ना वो क्विक फॉर्मूला फॉर हवन अगर करना है, खुद से करना है तो क्या यूज करना है, मतलब अंदर हर हर्ब्स कौन से यूज करने हैं, जैसे कांसा का ले लिया या तांबे का ले लिया बर्तन, और फिर क्या करना है उसमें क्या डाले?
हम्म गोबर का उपला आता है,
हाँ।
उपले का छोटा सा टुकड़ा डाल दीजिए, छोटा टुकड़ा, ठीक है।
ठीक। हाँ।
आप चार पांच उपला ऐसे खरीद के लाएंगे तो वो चल जाएगा एक साल।
हाँ।
छोटा सा उपला डालिए, उसमें अग्नि ठहरे इसलिए वो डाल देना, क्या बोलते हैं, आ, नारियल का जटा थोड़ा सा, और एक कपूर डाल दिया।
हाँ। हाँ।
हाँ।
आग लगाने से पहले जो हवन सामग्री है वो थोड़ा सा प्लेट में रख देना कि तीन आहुतियां दे सको। आहुति हमेशा ऐसे देते हैं, अपान मुद्रा, ये
अच्छा। हाँ हाँ ठीक है।
ऐसे ऐसे नहीं देते या उठा के ऐसे नहीं देते। अपान मुद्रा में आपको इस तरह से उठाना है और ऐसे देना होता है, ऐसे, ये, ठीक है।
हाँ, और जो तीन चीज बताई वो ही देनी है।
हाँ, ये तीन चीजें देनी है जो अवेलेबल है। देना तो बहुत कुछ होता है, लेकिन हमारे मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में ये तीन चीज इजी अवेलेबल है, इसलिए ये ये दीजिए।
और इसमें घी नहीं डालेंगे तो भी वो जल जाएगा क्योंकि कैम्फर डाला है।
Sir,
हाँ,
अच्छा।
घी डालेंगे ना तो बहुत देर तक जलेगा, बहुत देर तक।
sir, cow ghee is oh, okay.
But घी,
तो आप
Cow ghee, cow ghee is
घी
आप उसको बुझा नहीं पाएंगे तो भाग जाएंगे ना, इधर उधर भागना चालू करेंगे, अरे पूछ नहीं रहा मेरे को ऑफिस जाना है।
important, no, sir?
ठीक है,
तो कितना मिनट करना है सर?
कितना मिनट नहीं, आप ना तीन आहुतियां दे दे, एक अपने गुरु नाम पे, एक भगवान के नाम पे और एक पितरों के नाम पे, बस खत्म।
हाँ बस। बस। और तीनों चीजों का तीन तीन बार करना है?
बस
तीनों चीज।
आप एक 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 बार भी कर सकते हैं, अगर तीनों चीज तीन कर सके, टाइम है तो तीनों कर सकते हैं।
हाँ समझ गए। हाँ, एक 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 दिन एक एक चीज भी कर सकते हैं।
ये आपकी श्रद्धा, अपनी श्रद्धा है ये आप। हाँ हाँ, शायद शील जी बोलिए।
सर मेरा एक क्वेश्चन था सर, जैसे अभी ये कर्म विपाक संहिता का आप जो हम्म, कराने वाले हैं ना, इसके रिलेटेड सर एक क्वेश्चन था सर।
हम्म हम्म, हाँ पूछिए ना।
सर जैसे बेसिकली इसमें मतलब क्या होता है कि जैसे स्टोरीज को लिंक किया जाता है कि नक्षत्र पद से ना, और उसके का एक सोल्यूशन बताया जाता है कि अगर इस प्लैनेट ये पद में है तो हम इसको इस स्टोरी के अकॉर्डिंगली ये सोल्यूशन कर सकते हैं।
यस यस यस, हाँ हाँ जी,
मेरा ये क्वेश्चन था इसमें कि to be honest with you, practically speaking, थोड़ा सा मतलब uh, uh, कलयुग में अगर उसको रेफर करते हैं तो थोड़ा सा चीज में भी मॉडिफाइड फॉर्म में uh, या हम कर सकते हैं।
हाँ कर सकते हैं।
तो सर वो क्या मॉडिफाइड फॉर्म में क्या उसका रिप्लेसमेंट होगा या क्या उसका मॉडिफाइड फॉर्म होगा, ये बताएंगे आप? क्योंकि वो, वो जो मैंने पढ़ा है सर उसके हिसाब से तो बहुत डिफिकल्ट है जो उसमें दिया गया है।
हाँ, वो स्वर्ण के बारे में कहते हैं कि एक इंसान के बराबर स्वर्ण दो, वो तो इम्पॉसिबल बात है। नहीं, उस जगह पे उस जगह पे हम क्या कर सकते हैं, स्वर्ण का ऑल्टरनेट क्या है?
तो वही मैं इसे
स्वर्ण is basically gold colour है ना, गोल्डन येलो। हाँ, पीतल दे सकते हैं, पीतल के बर्तन दान देते हैं लोग।
पीतल। अच्छा सर, तो आप अपने वो कोर्स में बताएंगे ना क्या मॉडिफाइड वर्जन हो सकता है, मतलब उस उस
हाँ, सबसे इजीएस्ट मॉडि अभी मैंने बता दिया, सबसे इजीएस्ट मॉडिफाइड वर्जन है जो अनाज येलो कलर का होता है।
Cloths, yellow cloths and yellow color
अच्छा,
yes, Grains
grains.
काम एक ही करेगा।
एक ही करेगा।
और सर उसमें ये बताया जैसे कि अ, त्रि, अ, अ, मतलब कई बार कई जगह मेंशन किया है कि हवन त्रिकोण में होना चाहिए या हवन पर्टिकुलर एक एट।
हाँ हाँ है,
ये कोई ऐसा एक संविधान है या उसको उसी तरीके से करना है मतलब?
नहीं, क्योंकि अगर उसमें हवन कुंड के बारे में स्पेशली कुछ कहा गया है तो उसको उसी वजह से करना पड़ेगा। त्रिकोण वाला हवन कुंड वाला काम जो है ना, वो नक्षत्र जि, जो जितने भी मंगल वाले नक्षत्र हैं वो सारे त्रिकोण त्रिकोण हवन कुंड के उपाय से ही चलेगा।
अच्छा, हाँ जी हाँ जी, तो शक्ति को दर्शाता है ना त्रिकोण।
यस यस, कुछ कुछ राहु वाले में भी है, कुछ कुछ सूर्य वाले में भी है, लेकिन वो अलग अलग विधान है। फिर उसमें वो डिटेलिंग में जाएंगे तो बहुत अलग ही चैप्टर चला जाएगा।
सर एक लास्ट क्वेश्चन था सर, इसमें जैसे कई बार क्या होता है कि फोकल प्लैनेट्स जो अपने लुमिनरीज होते हैं ना, उनको लेकर स्पेसिफिकली बताया गया, लुमिनरीज मतलब जो अपने मून हो गया कि मून अगर इस पद में, तो जब हम लोग कोर्स करेंगे तो हम लोग को ये आइडिया लगेगा कि ये सैटर्न आ गया, या अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल वीनस आ गया, तो उस पर्टिकुलर वीनस को हम उस नक्षत्र पद से उस कर्म का क्या निकालेंगे ये भी पता चलेगा सर?
यस, अगर वीनस आ गया तो सपोज वीनस से रिलेटेड हमें क्या दान दे सकते हैं? दही का दान,
हम्म
हाँ, गाय की सेवा, क्योंकि गाय भी वीनस है, ठीक है, या गाय गाय का दान।
हम्म हम्म
उस तरह से सैटर्न आ गया, सैटर्न अब दिमाग खराब करने वाला है तो लोहे का दान,
हम्म हम्म हम्म
ठीक है, ते, तेल का दान।
ओके ओके, तो हम लोग स्पेसिफिक रेमेडी पे मतलब फोकस कर सकते हैं नक्षत्र पद के।
यस यस, इसीलिए तो कर्म विपाक को समझना है कि नक्षत्र पद के लिए हम जो दान दे रहे हैं उसने पूर्व जन्म में क्या ऐसा किया था जो इसको ये दान देना पड़े।
Okay, thank you sir, thank you sir.
hmm पूर्व जन्म को आप डिकोड करेंगे ना तो आपके जो कस्टमर्स होंगे ना उसके पास इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा।
जी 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 बिल्कुल सर। सर लेकिन वो डिकोड करने में कई बार कंफ्यूजन हो जाती है इसीलिए।
नहीं, कंफ्यूजन वाली बात ही है क्योंकि ये पूरी तरह से रिसर्च बेस्ड है,
हम्म
ठीक है। और यहाँ पर जो है एक ही स्टोरी बताई गई है, अब इस एक स्टोरी के बहुत सारे कॉन्टेक्स्ट हो सकते हैं, बहुत सारे एंगल हो सकते हैं,
हाँ हाँ, राइट राइट, ठीक ठीक सर,
तो उसको हमें हमें उसी तरह से पता लगाना होता है।
ठीक सर। ये कब से कोर्स है सर, ये आपका कब से लॉन्च हो रहा है?
ये शायद नेक्स्ट दिसंबर सॉरी जनवरी के एंड में होगा या फिर फरवरी के फर्स्ट वीक में।
Okay, thank you sir.
हाँ बिल्कुल।
ठीक
यस, और किसी को कोई सवाल?
Sir, for second pada, Kshatriya, you have told, we had to uh, donate for uh, for Kshatriya or uh, which?
Yes, no no, like it's a nature, it's not a it's not connected with uh, donation, it's a nature of that particular uh, you know pada.
Not uh, pada. Pada.
हाँ
Uh.
Sir, हम कौन सी बुक इसमें इसके लिए रेफर करें सर, या आप जो रिकमेंड करोगे बाद में आप दोगे प्रोवाइड करोगे, ऐसा कुछ है पीडीएफ क्या?
नहीं नहीं, आपको कर्म विपाक आप सर्च करेंगे है अवेलेबल, कहीं भी मिल जाएगा, मतलब अमेज़न में है, फ्लिपकार्ट में है।
मतलब कई सारी है, तो कोई स्पेसिफिक मतलब ऑथर की लेनी है ऐसा है कुछ?
देखो वैसे तो खेमराज का ही सबसे बेस्ट होता है, खेमराज का जो मुंबई पब्लिकेशन से है, लेकिन इशू ये है कि खेमराज हर जगह अवेलेबल है ही नहीं।
ओके। हम्म
और अगर खेमराज वाले के ऑफिस में भी फोन करते तो कहते कि प्रिंट में है, वो कभी आज तक मुझे मिला नहीं।
करेक्ट। तो
पीडीएफ अवेलेबल है, आप पीडीएफ उससे पीडीएफ डॉट कॉम से ले सकते हैं, वहां पर है
अच्छा, ओके, ठीक है, thank you sir.
स्टोरीज में है। ठीक।
काम कर।
<clears throat> और किसी को कोई सवाल इससे रिलेटेड, कर्म विपाक से रिलेटेड?
हाँ, यस सर, मुझे ये बहुत अच्छा लगा जो।
हाँ,
नमस्ते सर।
नमस्ते नमस्ते।
मैं हाँ, मुझे ये बहुत अच्छा लगा आपका ये जो आपने बताया, हर अ, पदा के अकॉर्डिंग उपाय भी और क्या होता है, बहुत अच्छा लगा।
हम्म हम्म
तो तो ये कोर्स जनवरी से- के लास्ट से स्टार्ट होगा, ये फरवरी?
यस, हाँ,
अच्छा सर, एक चीज बताइए, अभी तो फरवरी से अ, जनवरी के लास्ट से स्टार्ट होगा, तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि अभी जो रिसेंटली चंद्रमा के ऊपर से अगर किसी का हो तो मीन के ऊपर से, चंद्रमा के ऊपर से राहु का गोचर चल रहा हो, तो उसमें भी संक्रांति में ये व्हाइट तिल दान कर सकते हैं?
यस यस, वो तो बहुत अच्छा टाइम है, वो ग्रहण योग बना रहा है, उस टाइम पे तो करना ही चाहिए। जो भी जाएगा राहु, राहु तुष्ट हो जाएगा, राहु खुश हो जाएगा, बोले भैया मिल गया हमें जो मिलना है।
अच्छा, वो कितना अ, करना चाहिए मुझे वो व्हाइट तिल? सुबह ही करना, कितना करना चाहिए?
थोड़ा सा, थोड़ा सा इतना जो हम लोग सब मिक्स करके डालते हैं ना।
ब्राह्मण को मंदिर में जाके मैं दे दूँ?
हाँ, अब वो ए, अगर स्पेसिफिक जाते हैं तो फिर आपको देखना पड़ेगा राहु की और चंद्रमा की आपके नेटल चार्ट में क्या डिग्री है।
नहीं यार, डिग्री है, एट डिग्री है और राहु की दस डिग्री है।
दस डिग्री है, दस ग्राम या एक किलो, वही वाला हिसाब रखना पड़ेगा।
हम्म। और जो चंद्रमा भी ले रहा है एट्थ हाउस से ले रहा है शनि का, तो अभी जो स्ट्रगलिंग बहुत ज्यादा चल रहा है चीजों से लेकर के, तो ये द- दान देने में मुझे सही रहेगा ना दिल का?
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। आप अपने, जब भी आप दान देना तो दान में दो चीजें बोले कि मेरे से अगर जाने अनजाने कोई गलती हो गई तो उसका निवारण हो, और मेरे जीवन में जो बाधाएं आ रही हैं उसका निवारण हो।
ओके। अच्छा। अच्छा।
ये बोलकर दान करें।
ये ठीक है।
अगर ये बोलकर दान करें उसका भला हो, तो बेचारे का भला नहीं होगा और भी बैंड बज जाएगा, क्योंकि आप अपना आप, अपना जो आपका जो कर्म है वो उसका एक भाग दे रही है उसको। ठीक है, तो ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आप दे रही है ना आपको पता होना चाहिए आप क्या दे रहे हैं।
ओके। क्या बोलना है सर? क्या बोलना है?
आपको बोलना है अपने मन की बात कि आपको जो प्रॉब्लम फेस हो रहा है उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकले, प्रॉब्लम सॉल्व हो। सिंपल वर्ड में बोलना है मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो बस।
ओके। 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 ठीक है सर। <laughs> Thank you, धन्यवाद सर।
अक्सर गलती करते हैं हम देते वक्त।
सर एक ये कितने दिन का कोर्स चलने वाला है?
मैडम वैसे तो है दो महीने का, लेकिन दो एक्स्ट्रा क्लास और मेरा बढ़ ही जाता है हमेशा, क्योंकि एक्सप्लेन करते करते बातें इधर उधर इधर उधर निकल जाती है बहुत सारी।
सर वो अ, और जो नक्षत्र वाला आप बता रहे थे वो हो चुका, आगे भी कराएंगे नक्षत्र का?
वो नक्षत्र का देखते हैं अगर कैसे यहाँ पे हमारे इंस्टीट्यूट वाले सर कैसे कहते हैं क्या करते हैं उसके हिसाब से होगा। वैसे नक्षत्र का रिकॉर्डिंग पड़ा हुआ है, आप लोग ले सकते हैं, उसको भी डायरेक्ट खरीद सकते
सर एक्चुअली रिकॉर्डिंग सुनने में वो सुनना है, वो आलस ही आ जाती है, क्लास होती है तो वो अरे तो क्लास है वो नहीं है।
हैं। <laughs> हाँ, उसको स्टार्ट करेंगे, उसको स्टार्ट करेंगे।
सच बताऊं। अच्छा ओके, ठीक है।
एक मेरा पामिस्ट्री का ऑलरेडी चल रहा है, वो एंडिंग में है, वो खत्म होगा फिर उसको स्टार्ट करेंगे।
अच्छा, ओके सर, मैं जरूर आऊंगी।
ठीक है जी जी, Welcome जी।
Thank you.
बिजल जी पूछिए, क्या पूछ रही थी? नहीं, और किसी को कोई सवाल नहीं?
सर जैसे हमने लगन का नक्षत्र का चरण देखा था सर, ऐसे ही ग्रह को भी देखते हैं सर, कौन से चरण में है ग्रह,
हाँ, वैसे ग्रह को भी देखते हैं, उस हिसाब से चलेंगे।
उस हिसाब से फिर।
मेनली देखो, कर्म विपाक संहिता आपको चेक करना कैसे होता है। सबसे पहले हम जो तीन एपिसेंटर होते हैं हमारे कुंडली में, एपिसेंटर मतलब ऊर्जा का केंद्र, जहां से ऊर्जा निकलती है। सबसे पहला है लगन, दूसरा है चंद्रमा, तीसरा है सूर्य। ठीक है, सबसे पहला निवारण आपको करना है लगन का, क्योंकि ये शरीर है, शरीर में क्या है, बीमारियां हैं। तो आपके पास जो भी बीमारियां हैं, जो भी मानसिक परेशानी है, वो शरीर से होके आ रही है, शरीर से इसका कनेक्शन है। ठीक है, तो शरीर सही हो गया, जिसको कहते हैं हम हेल्थ। अगर हेल्थ ठीक है तो सब ठीक है। उसके बाद करते हैं मन का इलाज, यानी चंद्रमा किस नक्षत्र में किस पदा में बैठा हुआ है, उससे रिलेटेड गलतियां कि आपने पूर्व जन्म में क्या क्या की हैं, और उससे रिलेटेड जो कर्म है, निवारण है वो। अब आते हैं तीसरा सूर्य, यानी आत्मा के ऊपर कौन सा बोझ पड़ा हुआ है, क्या गलती ऐसी हो गई थी कि उस बोझ को लेकर आत्मा इस जन्म में भी लेके आई है, उसका निवारण करेंगे। वो जिस नक्षत्र में, यानी सूर्य जिस नक्षत्र चरण पदा में रहेगा, उससे रिलेटेड दान दक्षिणा करना। ठीक है, लेकिन सबसे पहला निवारण लग्न और चंद्र को कर लेना चाहिए। लग्न चंद्र बहुत जरूरी है, स्पेशली अगर राहु से चंद्रमा का गोचर चले या केतु से चंद्रमा का गोचर चले, उस टाइम पे अगर दान दक्षिणा करते हैं तो ये बहुत अच्छा फलित होता है। और उसी प्रकार से जब सूर्य का गोचर राहु केतु से ऊपर से चल रहा हो, उस टाइम पे भी अगर सूर्य वाला निवारण कर लेते हैं तो उसमें भी बहुत अच्छा काम होता है। लगन वाला तो भाई बारह साल में, अठारह साल में एक ही बार हो सकता है राहु केतु का गोचर, तो अठारह साल में एक बार वो करें, या फिर लगन वाला सबसे बेस्ट तो मैंने कहा कि संक्रांति और अमावस पूर्णिमा। अमावस पूर्णिमा अगर मिस हो भी जाता तो संक्रांति तो महीने में एक बार ही आता है, उस टाइम पे कर लें। ठीक है, सरला जी बताइए।
नमस्ते सर।
नमस्ते, आप कैमरा ऑफ है, कैमरा ऑन कीजिए।
सर हाँ हाँ सर, मैं छत पे बैठी हुई हूँ।
ओके,
<laughs> पीछे से धूप आ रही है। सर अ, मैं जानना चाह रही हूँ कि अ, अगर कोई प्रॉब्लम इंस्टेंट सॉल्व हो सकती है तो क्या आप हेल्प करेंगे?
मैडम ये क्लास चल रहा है मैडम, अभी मैं यहाँ पर आपको पर्टिकुलर क्या हेल्प करूँ।
मेरे सर सर एक तो मेरे घर में ना म, पानी पड़ोसियों तक का भी सीलन आ रही है और अ, मतलब पता नहीं चलता, तो मैं क्या करूँ? मैं बहुत परेशान हो रही हूँ और काफी लंबे टाइम से चल रहा
घर के चारों चारों कोने में जितने भी मेन जो कॉर्नर है वहां पर सबसे पहले नमक रखना चालू करें।
है। Okay sir.
समुद्री नमक, हाँ व्हाइट, ये व्हाइट सॉल्ट नहीं, समुद्री नमक चाहिए।
हाँ, टाटा, टाटा नमक या दूसरा
टाटा वेल, टाटा नमक नहीं,
वो झाग होता है जो ऐसे कुछ।
हाँ समुद्री नमक अलग से मिलता है, बिना आयोडाइड, बिना प्रोसेस किया हुआ नमक, उसको हम
जी जी।
Christ,
लोग कहते हैं बस्ते का नमक मिलता है, वो बोरी में आता है।
crystal salt, crystal salt, sir.
Crystal salt, yes, ये भी काम करेगा।
जी सर।
सबसे पहला काम करे ये, घर में सीलन आने का मतलब ही गड़बड़ है, आपके चंद्रमा बिगड़ रहे हैं, चंद्रमा का इलाज कीजिए।
और अ, सर अ, एक समस्या ये है कि हेलो
हेलो, बोलिए, आगे बोलिए।
सर, आपकी आवाज ब्रेक हो गई थी, कंप्लीट नहीं मैं सुन पाई।
मैं कह रहा हूँ कि सीलन आ रहा है ना घर पे, कौन सी दिशा में, कौन से कौन से उसमें आ रहा है, कौन से बॉल में?
आग्नेय कोण साइड भी है, पूरब अ, ईशान की तरफ भी है और वावे की तरफ भी है।
ओके,
और अ, नैऋत्य में अ, वो आ गई है त्रेड़े, और गेट के ऊपर भी त्रेड़ आ गई है, मतलब बी- मकान के बीचों बीच भी त्रेड़ आने की वो है।
सत्यनारायण की पूजा चालू कराइए इमीडिएटली, जितनी जल्दी हो सके।
सर अ, श्रीमान जो है ना वो इतने बीमार रहते हैं, किसी कुछ भी हेल्पिंग हैंड की तरह काम ही नहीं करते, कुछ मानते ही नहीं। मतलब वैसे पूजा पाठ ही है पर उनका शरीर जो है किसी भी चीज में अ,
तो पूरे पूरे आपके एरिया में और कोई है ही नहीं क्या? वही एक है।
मतलब अ, सर मेरे श्रीमान का मतलब ये है कि मेरे हस्बैंड जो है वो
नहीं नहीं सॉरी, मैंने सुना कि जजमान, नहीं नहीं सॉरी, मैंने मुझे लगा कि पंडित की बात कर रहे हैं।
नहीं नहीं
तो हस्बैंड का क्या लेना देना, आप करवा सकती है कि नहीं करवा सकती?
नहीं, हाँ, मतलब अकेले भी कर सकते हैं।
हाँ
वैसे मैं पूर्णिमा का व्रत रखती हूँ रेगुलरली, मैं रख रही हूँ पूर्णिमा का व्रत तो रेगुलरली बहुत सालों से।
हाँ जी हाँ जी, रखिए रखिए रखिए। हम्म
और एकादशी का हम दोनों रखते हैं, और ये मंगल का रखते हैं, मैं सोमवार का रख हाँ नहीं सॉरी शुक्रवार का रखती हूँ, सोमवार का भी मैंने काफी साल लगातार रखा।
हम्म, Okay okay.
But क्या है कि अ, बेटे का भी इस तारीख का अ, पेपर है अभी, वो उसने एम बी बी एस किया है। तो बट वो जो है थोड़ा मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया।
हम्म।
उसकी अ, जो एंगेजमेंट हुई थी उस लड़के ने उसका कि नहीं मुझे नहीं करनी शादी। तो अचानक ऐसे दौर में मैं क्या करूं कि अ, मेरे पास समस्याएं कि वो बच्चा पेपर भी ठीक कर ले।
घर में सत्यनारायण की पूजा चालू कीजिए, इमीडिएट कीजिए।
कि, किसी भी दिन करवा लूँ?
पूर्णमासी पूर्णिमा जिस दिन उस दिन करवाएं।
सर पूर्णिमा पूर्णिमा तो अब आगे आएगी।
हाँ
अब जैसे ये बीस तारीख का पेपर है, उसके लिए मैं क्या,
हम्म उसी में करवा लीजिए, उसमें बस हाँ मेंटली सेट हो जाएगा इसके बाद से।
ताकि बच्चा मेंटली सही रहे।
स्टॉप, एक मिनट, मैं अभी एक पीपी पीपीटी शेयर करता हूँ। ये स्क्रीन शेयर कर देता हूँ इसमें। हम्म ये हमारे इंस्टीट्यूट का नंबर है, इसमें आप कांटेक्ट कर सकते हैं। साइट भी यहीं पर है। नॉर्मली हमारा कोर्स जो है, इसके बाद कोर्स में जो Course Content मेनली जो है ये हम सत्रह सत्ताईस नक्षत्रों के चारों पदों के बारे में एक्सप्लेनेशन समझेंगे, ठीक है। और उसमें आ, किस तरह से चीज़ें काम करती हैं उसको हम समझेंगे। कोर्स का डिटेल जो है यहाँ पर है कि आ, शुरू हो रहा है ये ट्वेंटी एथ ट्वेंटी एथ जनवरी को दो से चार के बीच में, सैटरडेज एंड संडेज को होगा, ठीक है। दोपहर को दो से चार के बीच में। टू मंथ का कोर्स है। नॉर्मली टू मंथ का कोर्स हर हर बार ही होता है, बट वो एक दो क्लासेस एक्सटेंड हो ही जाता है। और कई बार होता है दो घंटे की क्लास होती है, दो घंटे से ज़्यादा भी हो सकता है, अब कई बार दो घंटे से कम भी हो सकता है। तो मेनली मेन कंसर्न ये रहेगा कि एक क्लास में दो नक्षत्रों को कवर किया जाए, ठीक है। एक क्लास में दो नक्षत्रों को कवर किया जाए विथ उसके Remedies. और लाइव क्लास होगा जूम में, sixteen live classes with recording for two years रहेगा। डाउट क्लियरेंस सेशन हम लास्ट में हम क्या करते हैं नॉर्मली, मैं एक घंटा पंद्रह मिनट पढ़ाता हूँ, बाकी का आधा घंटा या फोर्टी फाइव मिनट्स क्वेश्चन से लेता हूँ, ठीक है। क्वेश्चंस क्योंकि बहुत सारे राइज होते हैं, बहुत, क्योंकि एक बार आप पढ़ा के खत्म कर लें फिर सवाल पूछने से इजी रहता है। और आप लोग जो लोग भी ज्वाइन करेंगे हमेशा यह ध्यान रखिएगा कि नोटबुक तो लेके बैठना ही है, जो भी सवाल आए उसको लिख लिया कीजिए। तुरंत अगर पूछेंगे तो इंटरप्ट होता है, ठीक है। लिख लेने से क्या होता है कि एग्जैक्टली जब हम खत्म करेंगे कोर्स तो जो भी डाउट आया तो उससे क्या हुआ, कोर्स का भी रिवीजन हो गया कि आपने सवाल किस कॉन्टेक्स्ट पे कहाँ पे पूछा था, उसको हम रिकॉल करके फिर से रिवीजन कर लेंगे, तो उससे सबको प्रैक्टिस हो जाएगा। Practical case studies, academy membership benefits ये तो है ही, repeat free ones, study notes. Study notes में जो मैं पढ़ाऊंगा आपको उपाय लिखाऊंगा वो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, ऑन स्पॉट लिखना पड़ेगा। और कंप्लीशन ऑफ सर्टिफिकेट तो मिलेगा। इसमें जो कोर्स का जो फीस है, न्यू पार्टनर्स जो है, न्यू पार्टिसिपेंट्स जो है वो उनका forty two thousand fourteen hundred का है, but discount twenty five percent है तो thirty one thirty one hundred fifty eight का है। और एग्जिस्टिंग जो पुराने हैं जो दूसरे कोर्स कर रहे हैं उनके लिए थर्टी सिक्स परसेंट का डिस्काउंट है, जिसमें छब्बीस सौ पचासी रुपये ट्वेंटी सिक्स एटी फाइव लगेगा। आपके सामने दो नंबर है, यहाँ पर आप लोग गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम सबसे कर सकते हैं, या डायरेक्ट बैंक ऑफ बड़ौदा का दो अकाउंट नंबर है, इसमें आप डिपॉजिट कर सकते हैं, ठीक है। और नीचे यहाँ पर दो स्क्रीनशॉट, आप यहाँ जो नंबर दिए गए हैं seven nine eight two five five two three zero और nine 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 double one nine five one nine. Payment करने के बाद इन नंबरों पे स्क्रीनशॉट भेजिए, ठीक है, कि आपने पेमेंट कर दिया है, ठीक है जी। तो ये है पूरा डिटेल। आप लोगों को अगर कोर्स करना है तो ज़रूर आइए। जो लोग स्पेशली एस्ट्रोलॉजी सीख रहे हैं, सीखना चाहते हैं और डिटेल में जानना चाहते हैं, नक्षत्रों के बारे में और अच्छे से जानना चाहते हैं, अपने लिए हो, परिवार के लिए हो, सगे संबंधियों के लिए हो, या किसी दूसरे व्यक्ति के लिए हो, सबके लिए ये सीख कर रखना बहुत ज़रूरी है। ये एक तरह का वो ज्ञान है जिससे आप चीज़ों को बहुत पर्टिकुलरली एनालाइज कर सकते हैं, बहुत पर्टिकुलर, ठीक है। किसी को और कोई सवाल नहीं? ठीक है जी, ठीक है, thank you so much.
sir सर वो पहले वो फार्मेसी की पढ़ रहा है ना, वो पहले के पार्ट का बुक नहीं भेजा था, उस दिन पूछा था।
हाँ हाँ, ओ अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। आप जो ग्रुप है ना वहां पर एक बार हाई लिख के भेजिए, मैं भेज देता
हाँ हाँ ठीक। और एक डाउट है मेरा, हम लोग है ना घर बनाया था, नया घर है, वो चार साल हो गया, वो पूरा घर में क्रैक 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 में दीवार में नया घर है, उसको क्या हो रहा, उसको क्या करेंगे रेमेडी है?
हूँ। हाँ, अब उस घर का मेरे को पूरा चार्ट चाहिए ना, मतलब कि जो ब्लूप्रिंट बनता है उसमें कौन सी दिशा में क्या गड़बड़ है इसलिए क्रैक आ रहा है, वो देखना पड़ेगा।
अच्छा अच्छा ठीक है सर, ठीक है,
और एक क्वेश्चन मैं पूछूं
वहां की एनर्जी कहाँ से हिली हुई है।
हाँ ठीक।
ठीक,
एक क्वेश्चन,
आप भेजिए।
हाँ ठीक।
हाँ पूछिए।
जैसे कि लगन, आपने बोला लगन में आ, कोई नक्षत्र, लगन के नक्षत्र का पद, अगर उसमें कोई प्लेनेट बैठा हो तो उस प्लेनेट को देखेंगे, अगर प्लेनेट नहीं बैठा हो तो सिर्फ उस आ, लगन के लग्नेश को देखेंगे।
हम्म नहीं, कर्म विपाक, अगर कर्म विपाक से अगर निवारण करना चाहती हैं तो हम अगर प्लैनेट सेम नक्षत्र में और असेंडेंट भी सेम नक्षत्र में बैठा हुआ है, सेम जगह पे बैठा हुआ है, तो दोनों का निवारण करना पड़ेगा। ठीक है।
नहीं, सपोज अब मेरे लगन में कोई प्लेनेट नहीं है।
अगर आपका लगन नहीं है, नहीं है, कोई प्लैनेट नहीं है, आपका किसी एक पद, लग्नेश को भूल जाइए, लग्नेश को भूल जाइए, लग्नेश को अभी दिमाग नहीं चलाना है,
हाँ, लग्नेश मेरा शुक्र है और Swati का पद दो है। ठीक है,
ओनली लगन देखना है कि लगन कितने डिग्री में है, किस पड़ा में है।
वो Swati में दो पद में है।
हाँ, सेकंड पद में। तो Swati नक्षत्र के दूसरे चरण दूसरे चरण में जिस जो निवारण निकल के आएगा वो निवारण आपको करना पड़ेगा। इस तरह से देखना है। आप उसमें प्लैनेट घुसा देंगी ना, मतलब लग्नेश को भी घुसा देंगे तो ब्रेन कंफ्यूज हो जाएगा कि किसको करे किसको छोड़े।
हाँ वही मैं तो कंफ्यूज हो रही थी एक्चुअली में।
हाँ, तो, तो अभी लगन लग्नेश को नहीं देखना, लगन कहाँ बैठा वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लगन जिस प्लान जिस नक्षत्र में वही आपका शरीर है, उससे संबंधित बीमारियां आपको सताएंगी। ठीक है
नहीं है आपका ना ये कॉन्सेप्ट बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं तो ये कर रही हूँ बिल्कुल। I am
ठीक है ठीक है ठीक, करिए करिए, इंटरेस्टिंग तो है।
आपने बताया।
जिसको खुदाई करने में मजा आता है ना, माइनिंग करने में, उसके लिए बहुत इंटरेस्टिंग है।
हम्म।
मेरे लिए भी जब मैंने इसको शुरू किया था ना, मतलब मजा आ गया भाई, दो तीन घंटे निकल जाते थे।
मैं तो बल्कि आप ये, मैं सीरियसली सर ये सोच रही हूँ, ये दो महीने की कोर्स है, दो महीने और एक्सटेंड करके आप इसमें ना नक्षत्र भी घुसाओ, क्योंकि मैं नक्षत्र में थोड़ा सा मेरा वो है, कंफ्यूजन है,
हाँ ठीक है, ठीक, कंफ्यूजन है, वो ज्यादा स्टडी, उसको जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे तब समझ में आएगा।
और वीडियोस में मेरे को समझ नहीं आता।
हाँ हाँ, कौन?
तो इसमें अगर आप लग्नेश भी डाल दोगे और पद भी डाल दोगे ना, तो वो ज्यादा बेटर है।
सर
यूज भी
सर
ठीक है, मैं मैं
कर।
तविषा जी सही कह रही है, नक्षत्र भी डालो इसमें।
बोल के देखता हूँ। हाँ।
नहीं देखो, अगर हम नक्षत्र का वीडियो खरीदेंगे तो उतने ही पैसे देने, इसमें भी उतने पैसे देने, इसलिए दोनों ही डाल दो ना, इकट्ठे पैसे यहीं दे देते हैं।
अरे बाप रे, तब तो चार चार घंटे का क्लास लेना पड़ेगा मुझे।
सर साथ साथ करा दीजिए सर दोनों को साथ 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 करा दीजिए दोनों।
नहीं सीरियसली तो देखो, आप बोल रहे हो ना कि वीडियो खरीदो, वीडियो में भी हमें इतने पैसे देने हैं, इसमें भी देने।
तब क्या होगा मैडम, बताता हूँ तब क्या होगा। जो मैं सोच रहा था कि एक दिन में, मतलब एक क्लास में दो नक्षत्र कवर करूंगा, तब मुझे एक ही नक्षत्र कवर करने को मिलेगा, तो वो एक्सटेंड होके,
लेकिन सर फिर आप, आप टाइम पीरियड बढ़ा दो ना, आप दो की जगह चार महीने कर दो।
हाँ वही वही उस वजह से वो दो महीने की जगह चार महीने में चला जाएगा।
वो हम तो रेडी हैं चार महीने करने के लिए, आप अगर पूरा पैकेज लेकर आओ ना, एक बार आप राजीव सर से बात कर लो।
ठीक है, हाँ हाँ, नहीं नहीं, मैं फिर बोल के देखता हूँ, राजीव सर से बात करके देखता हूँ कि चार महीने का कर देते हैं तो कर लेंगे।
आप बोल के देख लो, उसमें हम लोगों को ना समझने में इजी हो जाएगा सर, और कोई बात नहीं है।
तो आप लोग जो जो इंटरेस्टेड है, जो लोग करना चाहते हैं, आप लोग उस जो अभी ग्रुप शायद क्रिएट हुआ है उस ग्रुप में ज्वाइन कीजिए और अपना अपना मत रखिए, ताकि राजीव सर को भी दिखे कि सबको डिमांड है तो हम इसको चार महीने का कर देते हैं।
ठीक है सर, मैं अभी ज्वाइन होके मैं अपनी डाल देती हूँ, मैं तो डाल देती हूँ। प्रवीण जी आप भी डाल दो, आपको भी
हाँ।
हाँ, मैं तो ऑलरेडी इसमें ज्वाइन भी कर चुका हूँ, मैं तो दोबारा लिख भी दूंगा मैं साथ में।
नहीं आता? हाँ मैं भी लिख रही हूँ, सारे सारे डाल दो।
<laughs>
सर एक क्वेश्चन है, अगर आप बोल रहे हो जैसे कि असेंडेंट को देखो, मेरे असेंडेंट में तीन प्लेनेट है, मर्क्यूरी है, virgo असेंडेंट मतलब वो लग्नेश, हाँ तो कितने हैं हमारे?
अरे मैडम, आपके असेंडेंट के डिग्री के ऊपर ही बैठा हुआ है क्या सारे प्लेनेट?
तीन तो प्लेनेट वहां है अभी मुझे।
आपके असेंडेंट की डिग्री के ऊपर ही बैठा हुआ है प्लेनेट, वो देखो ना मैडम। अब जब नक्षत्र पे आ गए ना आप, नक्षत्र, हाँ आप सुनो, नक्षत्र पे जब आप आ गए ना आप, तो एक राशि के अंदर तीन नक्षत्र होते हैं, है ना, तीन पद होते ही है, तीन अलग अलग नक्षत्रों के अलग अलग पद होते हैं।
अच्छा, जो भी नियर बाय है वो। हाँ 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 हाँ
तो अब तीन नक्षत्र में देखना पड़ेगा कि किसके पद में कौन बैठा हुआ है। असेंडेंट जहां पर है, असेंडेंट की डिग्री है, उसके आजू बाजू अगर बगल में कोई नियरेस्ट कोई प्लेनेट आया है या उसके ऊपर ही बैठा हुआ है, मतलब कि असेंडेंट का जैसे पांच डिग्री है तो प्लेनेट भी पांच डिग्री पे ही बैठा हुआ है, तब वो अलग दोनों का मिक्स करना पड़ेगा।
बराबर।
अगर अलग है तो ओनली लग्न लग्न का हम पटा देखेंगे बस,
हाँ बराबर, बाकी सब छोड़ देंगे।
बाकी सब छोड़ देंगे,
ठीक है।
नहीं तो कंफ्यूज करके दिमाग ही खराब हो जाएगा, बोले कितना नहीं क्या क्या है यार, इतना पढ़ना पड़ रहा है। <clears throat> ठीक है, तो चलिए अभी आज का ये जो है अपना वेबिनार यहीं पर समाप्त करते हैं। जो जो इंटरेस्टेड है प्लीज ज्वाइन कीजिए कोर्स में और अपना मत रखिए कि आप नक्षत्र के साथ कर्म विपाक सीखना चाहते हैं, तो इसको हम एक्सटेंड करके चार महीने का कर लेंगे। ठीक है,
सर क्योंकि है ना बाकी लोग या तो नक्षत्र सिखाते या पदा सिखाते, या तो ये सिखाते या तो वो सिखाते, दोनों कोई नहीं सिखाता, इसीलिए आपका अच्छा हो जाएगा।
दोनों कोई नहीं सिखाता। नहीं, अगर दोनों से वो एक्चुअली मैडम जो है ना, नक्षत्र को अगर पूरे अच्छे तरीके से निगलना है तो एक साल का टाइम लगता है, बिना एक साल के मजा नहीं आता।
हाँ
सर लेकिन फिर भी
तो चलते हैं सर, आपके जर्नी कर
ठीक है ना,
प्रिडिक्शन है, हम सर प्रिडिक्शन बिना नक्षत्र के
लेंगे आपके।
हाँ
ठीक भी तो नहीं हो पाती ना।
नहीं हो पाती, मोटा मोटा होता है ऊपर ऊपर से, ये बस नीचे नहीं हम घुस सकते, एकदम गोता नहीं लगा सकते।
सर साल साल भर का कोर्स कर दीजिए, हम ज्वाइन कर लेंगे।
So we'll get the
अरे तो लकी आप आप आपके ऊपर आपके ऊपर डिपेंड करता है। Yes madam,
we'll we'll get the P D F uh, of this uh, course
yes. Core see इस वाले नक्षत्र में if this कर्म विपाक संहिता की बात करें तो what happened कि इसमें आपको you just noted down the remedies, okay, process of remedies.
or hmm.
And total book is available in P D F, you can you can download from internet.
So we'll get.
Sir वो remedies भी आप पी डी एफ में क्यों नहीं दे सकते?
Mm, that's <laughs> if you
देखो मैडम, P D F में दे दूंगा, वो आपके पी डी एफ में ही रह जाएगा, याद नहीं रहेगा, समझो बात को।
नहीं, लास्ट में देना सर, लास्ट में दे दो।
mm, last if you miss something, uh,
ठीक है, तो फिर किसी को लगाना पड़ेगा, हर एक किसी को लगा के बोलो भैया जो बताया उसको पी डी एफ बनाओ।
हाँ।
अब मैं बैठ के पी डी एफ बनाऊं, मेरे सर में दर्द हो जाएगा।
<laughs>
<laughs>
क्योंकि कभी ना कभी ऐसे होता है कि अ, कुछ चीजें छूट जाती है और कुछ चीजें कोई दूसरा स्टूडेंट पकड़ लेता है, तो दो मैंने लिखे, दो उसने लिखे, ऐसे।
ठीक है, हम्म हम्म
बट आप लास्ट में अगर पी डी एफ दोगे तो चारों के चारों पॉइंट उसमें रहेगा ही, तो कभी भी टैली करने के लिए इजी हो जाएगा फ्यूचर में।
ठीक है ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ पी डी एफ बनवा के।
सर बुक का नाम थोड़ा दीजिए ना।
मैडम जैसा बोला कर्म विपाक संहिता, बस यही नाम, बुक का नाम ही है कर्म विपाक संहिता।
ओके। अच्छा अच्छा, thank you.
and in P D F form, we have to search.
हाँ,
Sir आप कह रहे थे ना पी डी एफ इसकी
और
yes, P D F it is available.
available है, वो P D F group में दे दीजिए सर वो।
और सर वो बैंगलोर में कौन सा मंदिर कहा आपने?
ठीक है, मैं उसको डाउनलोड करके डाल दूँ, आप लोग ज्वाइन कीजिए, मैं ग्रुप में मैं डाल देता हूँ। मैडम पुष्पा मैडम बताइए कौन सा मंदिर था वो, नाम मुझे याद नहीं।
मंदिर का नाम नहीं पता, लेकिन प्लेस श्रीरंगपट्टन में, श्रीरंगपट्टन
नहीं नहीं, जहां पर वो जहाँ, हाँ श्रीरंगापट्टन। हम्म,
पटना कोई टे- देवी का ना टेम्पल है या गॉड
नहीं, it's a place place
It's near Mysore.
place तो?
देवी का वो सिर्फ दान ही किया जाता है वहां पर, ब्राह्मण ब्राह्मणों को
Near Mysore.
near river bed.
दान दिया जाता है।
They they are giving uh, this type of uh,
It's near uh, Mysore, on the way to Mysore.
Donations,
yeah, on the way to Mysore,
Yes.
Hmm, Srirangapatna, okay. Ji.
and there they will uh, do the uh, Pitru uh, this one and all.
श्राद्ध श्राद्ध पितृ श्राद्ध,
Srirangapatnam Vishnu का भगवान का मंदिर है वहां पे।
राइट।
अच्छा ओके, हाँ क्योंकि ऐसे कुछ नाम मिलेगा तो we can Google से स- ऐसा श्रीरंगपट्टनम में किधर ढूंढने जाएंगे।
या विष्णु भगवान का मंदिर है, वो बहुत फेमस है।
दो जगह के मैं अगर देखो, हाँ
आप गूगल या किसी को भी पूछेंगे तो वो बोल देंगे।
हाँ राइट राइट।
बिफोर मैसूर।
अगर अगर आपको पैसा चाहिए ना, पैसा चाहिए सीरियसली, बहुत अच्छा पैसा,
Hmm.
हाँ
ठीक है, तो
Yes, yes, sir.
हाँ
एक है तिरुपति, तिरुपति
हाँ हाँ
Uh, uh.
दर्शन करके आइए, और जहां पर उसका एक बहुत सुंदर सा वो है, तिरुपति का जो मंदिर है और पद्मनाभ मंदिर में जो मंदिर जहां पर देवता का स्थान है, देवता जहां पर स्थापित है, that is in western part of the whole temple, temple area का सबसे वेस्टर्न पार्ट में, गेन की जगह पे।
हाँ। हम्म हम्म
सो, आपको एकदम जितना हो सके मंदिर के नजदीक जाना है,
हम्म
ठीक है, मंदिर के नजदीक प्लस देवता की जो मूर्ति है उसके जितने क्लोज जा सके, फेसिंग टू the देवता, देवता के आंखों में आंखें डालकर what ever you wish पूरा होगा। स्पेशली मटेरियलिस्टिक चीजों के लिए एक नंबर है, आ, क्या बोला मैंने अभी, Balaji, Tirupati Balaji, and second number is Padmanabha.
Tirupati.
And Srirangapatnam भी बहुत उस इस चीज के लिए फेमस है, विश फुलफिलमेंट।
सर मैं तिरुपति में जब गई थी तो एक सेकंड के लिए वो लोग खड़ा रखते, बट वो एक सेकंड में जो मूर जो आइडल से एनर्जी निकलती है वो तो ऐसा लगता है कि दस साल के लिए काफी है, इतना ही ज्यादा वो पावर है।
बहुत ज्यादा पावर है, बहुत ज्यादा।
So there we have to stand in front of the idol.
आपको ना वहां पर, Yes नहीं, क्या होता है ना, most of the time most of the time बहुत ज्यादा रश होता है।
There we uh, um, Western.
You can not stand in front of the temple, you people are just pushing you <laughs> go and आगे आपको बढ़ते रहना पड़ेगा, ठीक है। एक जगह आपको मिलेगा जहां पर आपको मूर्ति दिखनी चाहिए, मतलब मूर्ति अगर दिख भी गई ना, इतना सा भी दिख गया मूर्ति का, इतना है, इतना दिख गया ना आपको फेस टू फेस। तो हर मंदिर में एक जगह ऐसी होती है जहां पर भीड़ कम होती है लेकिन थोड़ा डिस्टेंस में होता है, दूर। अगर आप सामने नहीं खड़े हो पाए तो दूर से ही मंदिर के मूर्ति में, जो गर्भगृह में जो मूर्ति है, उसकी आंखों को, फेस को सिर्फ देख लीजिए और देखिए, बहुत देर तक देखिए। अगर समय मिल रहा है, जगह मिल रही है, तो you have to, बहुत देर तक देखिए और अपने विश को अच्छे से बोलिए, फुलफिल होता है हंड्रेड परसेंट।
लेक- लेकिन तिरुपति बालाजी का है ना, that part is closed with the metal, that gold, उनके नाक के ऊपर।
yes yes, बिल्कुल प्योर गोल्ड है वो।
हाँ, तो फिर उनकी पूरी पूरा नहीं देख सकते हैं ना, it is basically covered.
हाँ, तो जितना भी दिख रहा है ना मैडम, उनका फेस का तो एंगल बना हुआ है ऐसा।
हाँ, एंगल, हाँ, या और ऐसे ही same to same idol, same size this been स्थापित यहाँ चेन्नई में किया है, टी नगर में।
हम्म
सेम उसी का, मतलब सेम साइज सेम स्टोन।
रिपेलिका बनाया पूरा, रिपेलिका।
हाँ, yeah. The people who can't go to Tirupati usually comes here. It is called Venkat Narayan Road करके है, उसी उन्हीं के नाम पे है।
हम्म हम्म हम्म। पर तिरुपति तिरुमाला का जो जो एनर्जी है ना,
सर उसका पावर तो एकदम अलग ही, हाँ।
तिरुमाला की एनर्जी नेक्स्ट लेवल की है, नेक्स्ट लेवल,
ऐ- ऐसा लगता है वो एपिक सेंटर है टू।
बहुत बहुत ज्यादा। पता है क्यों एपिक सेंटर है?
हम्म।
उसके नीचे ना, माने आर्कियोलॉजी ऑफ इंडिया का सर्वे है, वो तिरुमाला के नीचे ग्राउंड लेवल पे और और भी बहुत गहरे, only gold is there, only pure form of gold. पृथ्वी जब पृथ्वी का बिलियंस ऑफ बिलियंस ईयर्स पहले पृथ्वी का जब मॉडलेशन चल रहा था मेटल्स का, तो गोल्ड सबसे ज्यादा वहीं पर उस उस तिरुमाला के नीचे डिपॉजिट है। That is why the energy so high.
ठीक है, ठीक है, तो आज का सेशन यहीं समाप्त करते हैं। जो लोग इंटरेस्टेड हैं प्लीज जल्दी से ग्रुप ज्वाइन कीजिए, वहां पर आप लोग अपना अपना मत रखिए। हमारे राजीव सर हैं, उसके ऊपर फिर दोबारा काम करके दोनों कोर्स को चार महीने का करते हैं। ठीक है,
Thank you sir, आपको
Thank you.
thank you
Thank you, sir.
बहुत deep and wide बहुत नॉलेज है Sir.
thank you thank you. अरे नहीं, कुछ नॉलेज नहीं है, वो ऊपर वाला भेजता है, यहीं से सब बोलता हूँ मैं, और कुछ नहीं। Nobody, I am nobody. <laughs>
Thank you, thank you, thank you sir.
नहीं, मैंने आपका पामेस्ट्री का भी डेमो देखा था, बट वो ज्वाइन नहीं कर पाई। उस पर भी आप एकदम सटीक सूत्र बता रहे थे।
पामिस्ट्री वाला लिया नहीं आपने? अच्छा, ले लेते तो अच्छा होता है। पामिस्ट्री is actually, जो लोग नहीं, मतलब मैं कहता हूँ सबको सीखना चाहिए पामिस्ट्री, स्पेशली जो लोग एस्ट्रोलॉजर्स हैं। किसी कई लोग आ जाते हैं बिना किसी कुछ के, कुछ भी नहीं है उनके पास, तो हाथ ऐसे करते हैं, सर हाथ देख दो। तो आपको ये विद्या आनी चाहिए, बहुत काम करता है।
When is the next class, sir? Palmistry का?
पामिस्ट्री का तो अभी मैडम मेडिकल चल रहा है, मतलब मेडिकल पामिस्ट्री चल रही है, सेकंड लेवल।
सर ये पामिस्ट्री की क्लासेस बहुत निकल गई।
हाँ, पहला वाला तो निकल गया, सेकंड वाला भी एंडिंग में,
सर वो अच्छा पहला वाला निकल गया, सेकंड वाला।
बेसिक।
मतलब बेसिक बेसिक वाला निकल गया, ये चल रहा है मेडिकल पामिस्ट्री, इसके बाद आएगा एस्ट्रो पामिस्ट्री।
अच्छा, next.
ये बात सही है, एस्ट्रोलॉजर के पास हमेशा वो नहीं रहती है ना, तो हाथ हाथ देखने आता है वो जरूर से लोग बोलते हैं।
हाँ,
Next batch will join, sir.
Okay sure, next batch शायद मार्च में है, वो नेक्स्ट बैच शुरू हो जाएगा basic, right.
Basic, basic, basic.
Hmm hmm चलो, मोस्ट welcome, thank you.
Thank you sir.